नमस्कार आप सारे विद्यार्थियों को, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ने में व्यस्त होंगे। तो चलिए यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हैं, आज ये जो सामने में आपका स्क्रीन पर बुक लग, लगा हुआ है यूथ पब्लिकेशन का, ये जो आपका बुक लगा है, इसका अर्थमेटिक का एक चैप्टर परसेंटेज मैंने कंप्लीट करा दिया है, ठीक है। और आज अर्थमेटिक का सेकंड चैप्टर है भाई प्रॉफिट एंड लॉस, और उसको जस्ट हम स्टार्ट करने वाले हैं और आज इसकी पहली क्लास है, ठीक है। चलिए तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक बार आप सब लोग अपने सारे फ्रेंड्स के भी सेशन को शेयर कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थियों को जोड़ लीजिए, ठीक है। चलिए, और बाकी जो भी नए विद्यार्थी हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार सेशन को सब लोग लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलो भाई तो आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलो यहां पर डायरेक्ट आते हैं आज के पहला सवाल पे आपका, ठीक है बाबू। पहले सवाल पे हम डायरेक्ट आते हैं। एक बार सबके बीच सेशन को फैला दो फटाफट, आपका सब लोग फैला दो। तब तक यहां पर कुछ इंफॉर्मेशन, जैसे देखो बाबू Group-D Special अगर किसी को टेस्ट सीरीज देना है तो Ankush Sir OFFICIAL application पर आपका आ चुका है एक सौ ग्यारह रुपए में आपका, ठीक है। आप सारे विद्यार्थी एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, रजिस्टर्ड हो जाइए और एक सौ ग्यारह में कोर्स को परचेज करके और सात बजे डेली जो है शाम में आप फटाफट क्या करो भाई, इंस्टेंट आप रिवीजन करिए। जैसे सेट पहले मार लीजिए और उसके बाद सारे सेट के सारे सवाल का डिटेल में ए, ए, आपका सॉल्यूशन कराया जाता है, ठीक है। अगर किसी को group-D का टारगेट बैच चाहिए इस अंतिम घड़ी में रिवीजन के पर्पज से, या फिर कोई भी मान लेते हैं दो चार पांच सात चैप्टर दस चैप्टर अगर आपका वीक है, कमजोर है, तो आप दो सौ इक्यावन में टारगेट बैच खरीद करके आप बहुत बेहतरीन ढंग से रिवीजन कर सकते हो। ऐड कोटा ही वहां से टीवी से। चलो तो आगे बढ़ते हैं और ये रहा आज का पहला सवाल आप सारे विद्यार्थियों के सामने। देखिए बाबू, ये रहा पहला सवाल आप सारे विद्यार्थियों के सामने, पहला सवाल, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, एक बार सेशन को फैला दो और ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थियों को जोड़ दीजिए मेरे भाई, ठीक है। चलिए तो यहां पर बिना देर किए हुए सेशन को शुरू करते हैं। पवन कुमार बिल्कुल आज लाइव जो है पाँच सौ प्लस करना है आपका, ठीक है। लो भाई शुरू करते हैं और आज थोड़ा सा हम फटाफट चलेंगे, फास्टली चलेंगे। देखो हीरू ने सैतालीस हजार रुपए में पुरानी कार खरीदी और इसकी मरम्मत में तीन हजार रुपए खर्च कर दिए। आप जरा बताओ, सैतालीस हजार रुपए में खरीद ली और तीन हजार रुपए मरम्मत पे खर्च किए, तो मरम्मत पे खर्च को हम लोग ऊपरी खर्च बोलते हैं और ये भी क्या होता है, क्रय मूल्य में जुट जाता है। तो आप बताओ सैतालीस हजार में जब तीन हजार जुटेगा तो पचास हजार रुपया आपका टोटल पता है लागत हो जाएगा भाई, कुल मिला के लागत हो जाएगा पचास हजार रुपया आपका। फिर सवाल कहता है कि इस कार को अंठावन हजार रुपए में बेच देता है, तो सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य कितना दिया है भाई, अंठावन हजार दिया है। अब खुद सोचो जरा, कार के लिए लागत हमको पड़ा पचास हजार और बिका अंठावन हजार में, तो आठ हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया, आठ हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया मेरे भाई। अब कहता है कि परसेंट प्रॉफिट कितना होगा, क्या प्यारे, परसेंट प्रॉफिट कितना होगा, तो देखो फॉर्मूला लिख लो, परसेंट प्रॉफिट बराबर प्रॉफिट और गुणा में एक सौ, और प्रॉफिट जनरली सीपी को होता है इसलिए सीपी को हम नीचे में लिखेंगे। तो आठ हजार रुपये का लाभ हुआ, ऊपर लिख दिए, और क्रय मूल्य कितना हुआ पचास हजार, उसको लिख देंगे नीचे और गुणा कर देंगे एक सौ, एक सौ। अब देखो चार गो जीरो ऊपर और चार गो जीरो नीचे काट दो, अस्सी बटा पांच, अस्सी बटा पांच यानी सोलह और सोलह percent is the right answer, सोलह percent is the right answer, option number B हो जाएगा। उम्मीद करते हैं सारे विद्यार्थी मेरी बात को समझ पाए होंगे, ठीक है। आगे बढ़े, किसी को कोई डाउट, एनीबॉडी एल्स, बोलो भाई। सोलह percent is the right answer, sixteen percent is the right answer. देखो बहुत आसानी सवाल को हम कर पा रहे हैं, सैंतालीस हजार में खरीदे और तीन हजार मरम्मत पे खर्चा पड़ गया तो लागत हो गया पचास हजार, ये क्रय मूल्य का काम कर जाएगा, और बेच रहे हैं अंठावन हजार में तो आठ हजार का लाभ हो गया। अब लाभ यहां पर क्या होगा भाई, तो लाभ गुणा एक सौ बटा क्रय मूल्य। परसेंटेज का चार नंबर Pdf नहीं मिला है, उसको हम दिखवा देंगे, ठीक है, ठीक है। चलो बाबू आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। दो नंबर सवाल सब लोग ध्यान दीजिएगा, दो नंबर सवाल ध्यान दीजिए। देखो बाबू दो नंबर सवाल क्या कहता है, कहता है पच्चीस वस्तु का सीपी बीस वस्तु के एसपी के समान है। It's very simple question. पच्चीस वस्तु का सीपी तो पच्चीस गुणा सीपी बराबर है बीस वस्तु के सेलिंग प्राइस का, तो बीस गुना एसपी। लो भैया क्लियर है, पच्चीस वस्तु का कॉस्ट प्राइस बराबर है बीस वस्तु के सेलिंग प्राइस का आपका। अब देखो भाई यहां पर पांच से कटेगा ये पांच बार में और पांच से कटेगा ये चार बार में। अब देखो रेशियो बना लो, तो सीपी का रेशियो उधर वाला और एसपी का रेशियो इधर वाला। अरे कहते हैं ना दूर का ढोल सुहावन, एक कहावत आपने सुना होगा, दूर का ढोल सुहावन। आदमी का दूसरा आदमी का संपत्ति बड़ा बढ़िया लगता है।
है ना, कहा उसका वाला तो खूब बढ़िया है, है ना। ये चीज होता है, जनरली देखने को मिलता है। तो भाई सीपी का हो गया रेशियो उधर वाला और एसपी का रेशियो हो गया इधर वाला। ये कहा, ये कहा कि अगर तुम्हें अगर मेरा वाला बढ़िया लग रहा है तो भाई तुम्हारा वाला मेरा भी बढ़िया लग रहा है, है ना, बदलमार कर लिया दोनों आपका। अब बोलो खरीदा है चार में और बेचा है पांच में, तो एक का लाभ हो गया, तो भाई लाभ और गुणा एक सौ, एक सौ और क्रय मूल्य कितना है जी, चार है, नीचे लिख देंगे, यही मिल गया लाभ परसेंट। बोलो कितना होगा, पच्चीस परसेंट, पच्चीस percent is the right answer, option number B हो जाएगा। बोलो इट्स क्लियर और नोट क्लियर है सभी को? आगे बढ़ते बाबू, एकदम सटा सट सॉल्यूशन करना है, टाइम जो है बिल्कुल एकदम कम है और कम समय में हमको फटाफट सारे पूरे बुक को कंप्लीट करना है, और हम लोग कंप्लीट कर भी चुके हैं। हम लोग लगभग आपका दस ग्यारह चैप्टर इस बुक का कंप्लीट कर चुके हैं, इधर दो से तीन सप्ताह में। कहता है किसी उत्पाद की बिक्री पर हुआ लाभ पच्चीस परसेंट है, यदि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के मानों को परस्पर बदल दिया जाए तो कितने प्रतिशत की हानि होगी। लो बाबू, किसी वस्तु को बिक्री पर, बिक्री मतलब होता है बेचने पर, बिक्री मूल्य रहता ना, बिक्री मूल्य रहता तब विक्रय मूल्य होता, बिक्री पर मतलब बेचने पर, बेचने पर, बेचने पर, बेच रहे हैं तो पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। भैया ये बताओ कि पच्चीस परसेंट का लाभ होता है तो आप हमको बताओ कि पच्चीस परसेंट को हम क्या बोलते हैं, जल्दी बताओ। तो कहोगे सर एक बटा चार कहते हैं, पच्चीस परसेंट को एक बटा चार कहते हैं। अब देखो लाभ होता है क्रय मूल्य पर, तो नीचे वाला होगा क्रय मूल्य और ऊपर वाला क्या होगा बोलो, प्रॉफिट होगा। एक बटा चार में नीचे वाला क्रय मूल्य और ऊपर वाला लाभ। अच्छा अब कोई पूछेगा विक्रय मूल्य कितना होगा, तो चार में खरीदे और एक का लाभ हुआ तब विक्रय मूल्य पांच ना होगा जी। बोलो चार में खरीदे आ एक का लाभ हुआ, इसका मतलब पांच में बिका होगा। तो ये हो गया आपका सीपी एसपी और प्रॉफिट हो गया आपका, सीपी एसपी और प्रॉफिट हो गया। अब सवाल कहता है कि यदि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के मान को बदल दे, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य को बदल दे, तो देखो यहां पर हमको लिखना है विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य, अब मान बदल के लिखना है, तो क्रय मूल्य चार है तो ये विक्रय मूल्य बन जाएगा। अब देखो विक्रय मूल्य जो पांच है ना वो क्रय मूल्य बन जाएगा, बदल देना है, बदल देना है। जो विक्रय मूल्य पांच है उसको क्रय मूल्य लिख देना है और जो क्रय मूल्य चार था ना उसको विक्रय मूल्य लिख देना है। तब देखो यहां पर कह रहा है कितने परसेंट की हानि होगा। अब देखो भाई यहां ध्यान दो, बदल दिए हैं, खरीदे हैं पांच में और बिक रहा है चार में, देखो कम में बिकता है तो हानि होता है, खरीदे हैं पांच में और बिक रहा है चार में तो एक का हानि हो रहा है, हानि परसेंट क्या होगा, हानि और गुना एक सौ अब बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है बाबू, पांच है, तो पांच से सौ कटेगा बीस बार में, तो बीस percent is the right answer. क्या बीस percent is the right answer, loss हो गया। अरे बोलो क्लियर है कि नहीं है, बोलो भैया क्लियर है। उदित कुमार चौधरी आ, सरवर हुसैन जी, शिवशंकर, हरेंद्र, प्रमोद, सुधांशु, आदर्श झा, राधा, आगे बढ़े नरेश नरेश, शिवशंकर, मुकेश, आगे बढ़ते यार twenty percent loss option number आपका सी हो जाएगा। समझ पाए? देखो पच्चीस परसेंट लाभ तो एक बटा चार नीचे वाला सीपी ऊपर वाला प्रॉफिट, चार में खरीदे एक का लाभ हुआ तो बिका पांच में। अब जरा इन दोनों पे फोकस करो आप कि विक्रय मूल्य पांच है और क्रय मूल्य चार है। सवाल कहता है कि जब इन दोनों को हम बदल देंगे तो आप इन दोनों को बदल दो, तब लॉस होगा कितना परसेंट, तो पांच में खरीदे चार में बिक रहा है तो एक का हानि हो रहा है, हानि गुणा एक सौ बटा क्रय मूल्य उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये रहा मेरा सवाल संख्या चार, आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिएगा। सवाल संख्या चार देखो बाबू क्या कहता है, तो चार नंबर सवाल देख लो। कह रहा दो वस्तु जिसमें प्रत्येक का क्रय मूल्य पच्चीस सौ है, पहला वस्तु को भी खरीदा गया है पच्चीस सौ में और दूसरा वस्तु को भी खरीदा गया है पच्चीस सौ में। प्रत्येक वस्तु का कॉस्ट प्राइस मेरे भाई क्या है, पच्चीस सौ आपका है। एक को पांच परसेंट लाभ पर और दूसरा को सॉरी एक को पांच परसेंट लाभ पर और कुल मिलाकर बीस परसेंट का लाभ हुआ, तो दूसरी वस्तु की बिक्री पर प्रतिशत लाभ कितना होगा। तो देखो बाबू यहां पर सीपी का तनी रेशियो बना लो, तो पच्चीस सौ में हम पहला वस्तु भी खरीदे और पच्चीस सौ में हम दूसरा वस्तु भी खरीदे। क्यों बाबू, प्रत्येक का क्रय मूल्य पच्चीस सौ है, तो सीपी का रेशियो कितना हो जाएगा, एक रेशियो एक हो जाएगा, एक रेशियो एक हो जाएगा। देख लो पहला को भी खरीदे पच्चीस सौ में, दूसरे को भी खरीदे पच्चीस सौ में, तो रेशियो एक का बन जाएगा। अब ध्यान से सुनना, गजब का कंसेप्ट बता रहे हैं, एकदम जहर दे रहे हैं, जहर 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 वाली कंसेप्ट सुन लो। कहता है कि पहला वस्तु को पांच परसेंट लाभ पर बेचा गया, तो पहला वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, एक है, एक है, एक है, और इसको बेचा गया पांच परसेंट लाभ पर, तो गुणा कर देंगे प्लस पांच। अब दूसरा वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, एक ही है, एक ही है, और सवाल में क्या पूछ रहा था कि दूसरे वस्तु को कितना परसेंट लाभ पर बेचा जाए, तो इंटू में एक्स कर दिए। दूसरे वस्तु को कितना परसेंट लाभ पर बेचा जाए तो इंटू में एक्स कर दिए, ताकि टोटल पर कुल मिलाकर मतलब दोनों वस्तु पर बीस परसेंट का लाभ हो। तो बोलो बाबू दोनों वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, बोलो एक और एक जोड़ो दो, एक और एक दो, दोनों वस्तु का क्रय मूल्य दो और इस पर बीस परसेंट का लाभ हो रहा है तो गुणा कर दिए प्लस बीस। ध्यान से सुनो, अरे दोनों वस्तु का सीपी बराबर था तो ratio one is to one. अब पहला वस्तु का क्रय मूल्य है जिसको बेचा गया पांच परसेंट लाभ पर, तो प्लस पांच से गुणा। दूसरा वस्तु का क्रय मूल्य एक रेशियो में करा कितना लाभ पर, तो गुणा एक्स। अब बराबर टोटल पर 20 परसेंट का लाभ हो रहा है तो टोटल कितना हो जाएगा क्रय मूल्य? एक एक दो, और गुना में 20 कर दिए। अगर हानि होता ना तो हम माइनस साइन के साथ गुना करते। चलो अब बोलो x का मान हमको निकालना है तो 20 दूना 40 में से 5 जाके घट जाएगा तो 35 percent is the right answer. और ये है भाई जहर वाली कंसेप्ट एकदम। इस टाइप के सारे सवाल को इस ढंग से बहुत आसानी से आप खत्म कर सकते हो। रविंदर कुमार यादव जी, जहां तक Pdf की बात है तो Pdf टेलीग्राम पर मिलता है आपको। टेलीग्राम अपना टेलीग्राम चैनल है Ankush Mathematics के नाम से, आप सर्च करिएगा मिल जाएगा। और नहीं तो फिर कह सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखो टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप उसके माध्यम से जुड़ सकते हैं। एप्लीकेशन का भी लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहां भी आप जुड़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, लो भाई अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव आप सारे लोगों के सामने। क्वेश्चन नंबर फाइव एकदम सटासट कैलकुलेशन करते चलना है भाई, सटासट सॉल्यूशन। ये सॉल्यूशन बैच चल रहा है। कावेरी ने एक खिलौना 280 में खरीदा और इसे 315 में बेच दिया। अरे भैया बोलो 280 में खरीदा, सीपी है, और 315 में बेच दिया, एसपी है। तो बोलो जी बिका ज्यादा में तो लाभ न हो गया, लाभ न हो गया। हमसे पूछता है लाभ परसेंट बताओ, तो बोलो अब कितना ज्यादा में बिका, तो पैंतीस रुपया ज्यादा में बिका, तो लाभ है और गुना में 100 और बटा में क्रय मूल्य कितना 280 हो जाएगा, 280 हो जाएगा। अब काटो मेरे भाई, देखो 35 से ही कट जाएगा, जानते हो कितने बार में, आठ बार में। बोलो जल्दी से। और आठ से भाग देंगे 100 में तो साढ़े बारह percent is the right answer. क्या साढ़े बारह percent is the right answer, option number B हो जाएगा आपका। आगे बढ़े, आगे बढ़े भाई, चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। और ये रहा तुम्हारा छह नंबर सवाल। बाबू छह नंबर सवाल तनी देखिएगा, छह नंबर सवाल तनी देखिएगा। कार्यक्रमों के लिए गीता केक बनाती है, जन्मदिन की पार्टी के लिए उसने एक केक बनाया और इसे सात सौ रुपया में बेच दिया। लो गीता केक बनाती है और सात सौ में बेच देती है, क्या सात सौ में बेच देती है। देखो इस केक का सेलिंग प्राइस, केक बनाने के लिए सामग्री की लागत इतना रुपया है। देखो बाबू केक बनाने में जो सामग्री लगा है रॉ मटेरियल, उसका क्रय मूल्य है 350, तो सीपी 350 और एसपी 700। तो कहता है कि लाभ परसेंट बताओ। अरे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, खरीदा साढ़े तीन सौ में, बिका सात सौ में। अरे सीधे देख लो डबल में बिका क्या, अरे दुगुना में बिका कि नहीं बिका, दुगुना में बिक गया। तो अगर कभी वस्तु सीधे डबल में बिके तो समझो पूरा का पूरा प्रॉफिट हो गया सौ परसेंट आपका, सौ परसेंट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऐसे भी क्रयमूल और विक्रयमूल पता है तो लाभ परसेंट सब लोग लिख सकते हैं, लेकिन मेरी बात को गौर से सुन लो कि अगर चीजें सीधे डबल में बिकेगा तो समझो पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होगा मेरे भाई, क्या हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, डायरेक्ट आगे बढ़ते हैं भाई। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन आप सारे विद्यार्थियों के सामने, सवाल संख्या सात आपके सामने है। एक पेन को 144 में बेचने पर अनुराग को क्रयमूल्य का एक बटा सात के बराबर हानि होता है। लो भैया एक बटा सात पे तनी फोकस करो, एक बटा सात पे तनी फोकस करो, क्या कहता है एक बटा सात की हानि होती है, क्रयमूल्य का एक बटा सात के बराबर हानि होता है। इसका मतलब क्रयमूल्य कितना है जल्दी बोलो, सात है। एक का क्या हो रहा है बोलो, लॉस हो रहा है। तो आप ही जरा बताना सब लोग कि एक का लॉस हो रहा है और खरीदे हैं सात में। सोचो सात में खरीदे हैं और एक का घाटा लग रहा है, इसका मतलब पक्का बेचे होंगे कितना में, छह में। अरे सात में खरीदे और छह में बेचेंगे तब ना एक का हानि होगा जी। हाँ, तो करे क्रयमूल का एक बटा सात हानि होता है, तो नीचे वाला क्रयमूल ऊपर वाला हानि तो भी क्रयमूल छह बन गया, ठीक है। अब क्या कहता है, 144 में बेचने पर, 144 में बेचने पर इसका मतलब 6 बराबर 144, तो एक का मान हो जाएगा 24। अरे छह अनुपात बराबर 144, तो एक का मान 24 नहीं होगा, एक का मान 24 हो जाएगा, एक का मान 24 हो जाएगा, तो सीपी भाई सात है, तो चौबीस सते एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ रुपया आपका क्रयमूल्य हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? एक सौ अड़सठ रुपया मेरे भाई क्या होगा, क्रयमूल्य हो जाएगा। इट्स वेरी सिंपल, छह बराबर एक सौ चौवालीस तो एक बराबर चौबीस, एक बराबर चौबीस तो सात बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ अड़सठ, यानी एक सौ अड़सठ क्या हो जाएगा मेरे भाई, सीपी हो जाएगा। एक सौ अड़सठ में खरीदे हैं। अब सवाल कहता है इसके बाद, यदि पेन को इतना रुपया में बेचा जाए, यदि पेन को इतना रुपया में बेचा जाए तो लाभ परसेंट कितना होगा। इट्स वेरी सिंपल, खरीदे हैं एक सौ अड़सठ में, आप बेचेंगे एक सौ नवासी में, तो बोलो इक्कीस रुपया का लाभ हुआ ना जी, तो लाभ और गुणा एक सौ और बटा क्रयमूल्य कितना, एक सौ अड़सठ, ठीक है। तो इक्कीस से कट गया आठ बार में, और आठ से सौ में भाग देंगे तो साढ़े बारह percent is the right answer. Option number कौन सा, बी हो जाएगा। बोलो बाबू, कोई डाउट है किसी को?
चलो आगे बढ़ते हैं। सोलू क्या बोले सर, क्वेश्चन को सीरियल से टाइप नहीं करवाई। देखो सब खिचड़ी हो जाएगा यार, चलो जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए, ठीक है सोलू भाई, जैसे चल रहा है वैसे आप चलने दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और ये रहा अगला सवाल। एकदम फटाफट सॉल्यूशन देखना है, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना है। लो बाबू सवाल संख्या आठ क्या कहता है, पंद्रह सत्रह संतरे का क्रय मूल्य, तो पंद्रह गुना सीपी बराबर है बीस संतरे का विक्रय मूल्य का, तो पंद्रह गुना बीस गुना एसपी हो जाएगा। अब यहां पर देखो पांच से काटो इसको तीन बार में और पांच से काटो इसको चार बार में, क्लियर है? पांच से तीन बार में और पांच से चार बार में आपका। अब देखो सीपी का रेशियो कितना बन जाएगा भाई, चार बन जाएगा, और एसपी का रेशियो कितना बन जाएगा, तीन बन जाएगा। उल्टा इसका मतलब यह है कि चार में खरीदे हैं तो बेच रहे हैं तीन में, अरे कम में बिक रहा है तो लॉस होगा, लॉस होगा। सवाल कहता है कि लॉस का परसेंट बताओ। बोलो बाबू, खरीदे चार में बिका तीन में तो एक का हानि हो रहा है, तो हानि और गुणा में कितना एक सौ और बटा में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना बाबू चार चार चार, तो बोलो कितना होगा, पच्चीस परसेंट होगा। देख लो पच्चीस percent loss, option number C हो जाएगा। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू, सब लोग यहां पर ध्यान दीजिए, एकदम तेजी से बढ़ते रहना है, बढ़ते चलना है, बढ़ते चलना है। लो बाबू सवाल संख्या नौ क्या कहता है, सुनिएगा। कहते हैं शेफाली ने कप का एक सेट 575 में खरीदा है, ठीक है, 575 में खरीदा, ये हमारा सीपी है, लेकिन बाद में पुराना माल निकालने के लिए 506 में बेच दिया है ना। देखो यहां पर स्टॉक आपका पुराना था, माल पुराना हो गया था, उसको जल्दी से क्या करना है, दुकान से हटाना है, तो पैसा कम करके क्या किया, बेच दिया। 575 में खरीदा था लेकिन मात्र 506 में बेच दिया। बोलो कम में बेच रहा है तो लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है। सवाल कहता है बताओ कितने परसेंट का लॉस होगा, तो बोलो भैया इससे कितना कम है जी, इससे कितना कम है, तो जाहिर सी बात है 69 कम है, है ना, उनहत्तर रुपए कम है, उनहत्तर रुपए कम है तो यही हानि होगा, और हानि गुना 100 और बटा में क्रयमूल्य कितना होगा बाबू, 575 होगा। चलो फटाफट सब लोग काटो, 25 से काटो कितने बार में कटेगा, 23 बार में कटेगा, और 25 से कटेगा 4 बार में, और 23 से ही कटेगा 3 बार में, तो चार तिया बारह percent is the right answer. क्या हो, बारह percent is the right answer, option number D हो जाएगा। बोलो ऑप्शन नंबर डी होगा कि नहीं होगा, क्लियर है? राहुल बैठा, आदर्श झा, चंदन कुमार, रोहित रंजन, मनोज कुमार, अमित यादव जी, बहुत अच्छी बात है। चांदनी, चंदन, सॉरी चंदन यदुवंशी, श्याम कुमार, बिल्कुल जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, एकदम लगे रहना है, लगे रहना है, लगे रहना है। आ जाओ दस नंबर सवाल पे सारे विद्यार्थी आ जाओ भाई, दस नंबर सवाल पे। एक आदमी एक रुपए में पांच पेन खरीदता है। लो बाबू सबसे पहले यहां पर ध्यान दो कि आ, एक वस्तु का मूल्य, इसको नोट कर लेना, एक वस्तु का मूल्य जब भी लिखना हो ना तो रुपया को ऊपर लिखो और वस्तु को नीचे लिखो, ठीक है। ये बात हमेशा याद रखिएगा। ये रुपया दर वाला जितना भी सवाल होता है ना लाभ हानि में, सब में एक कंसेप्ट लगता है। जैसे बोलेगा ना इतना रुपया में इतना के खरीदा, इतना रुपया में इतना की दर से बेचा, ठीक है। तो यहां पर आ, वस्तु का मूल्य जो है, एक वस्तु का मूल्य जो है लिखने के लिए रुपए को ऊपर रखते हैं और वस्तु को नीचे रखते हैं। अब सुनो बाबू, करे एक रुपया में पांच गो पेन खरीदा, एक रुपया में पांच पेन खरीदा, तो रुपया ऊपर वस्तु नीचे, ये हो गया एक गो वस्तु का क्रय मूल्य, ये हो गया एक गो कलम का क्रय मूल्य। अब क्या कह रहा है सुन लो, कह रहा है कि एक रुपया में चार कलम बेचता है तो रुपया को ऊपर और वस्तु को नीचे लिख दिए, ये हो गया एक कलम का विक्रय मूल्य, ये हो गया एक कलम का क्रय मूल्य, ये हो गया एक कलम का विक्रय मूल्य हो गया। क्लियर है? भिन्न में है तो थोड़ा सा यहां पर समस्या होगा कैलकुलेशन करने में, तो तरीका सुन लीजिए। कुछ नहीं, हर का एलसीएम कितना होगा, पांच चार का एलसीएम कितना होगा, बीस। आप बीस से यहां पे गुणा कर दो भाई, आप बीस से यहां पर आप गुणा कर दो। ऐसा करने से क्या होता है, भिन्न खत्म हो जाता है। क्या भिन्न खत्म हो जाता है? तो बोलो क्रय मूल्य कितना मिल जाएगा, चार, और विक्रय मूल्य कितना मिल जाएगा, पांच। क्लियर है? देख लो, इसका मतलब चार में खरीदे और पांच में बेचे तो एक का लाभ हुआ ना जी, तो लाभ गुना एक सौ और बटा क्रय मूल्य कितना, चार। इसका मतलब क्या हो जाएगा, पच्चीस परसेंट लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, ए हो जाएगा। बोलो बाबू, 25% is the right answer. क्या 25% is the right answer, 25% is the right answer. आगे बढ़ जाएं, ठीक है। तो देखो रुपया को ऊपर वस्तु को नीचे, तो ये हो गया एक कलम का क्रय मूल्य, ये हो गया एक कलम का विक्रय मूल्य। अब भिन्न जब भी बन जाए तो उसका हर देखो कितना है, पांच चार है, उसका एलसीएम लो बीस, अब बीस से सबको गुणा कर दो भाई। Ashish Kumar sir ji daily class होता है, डेली क्लास होता है यार, दोपहर में ही ग्यारह बजे होता है और रात में साढ़े आठ बजे होता है। सुबह में आठ बजे रीजनिंग की क्लास चलती है, एक टाइम रीजनिंग और दो टाइम मैथ आपका, ठीक है। सुनो बाबू ग्यारह नंबर सवाल, ग्यारह नंबर सवाल तने सुन लो। कहता है सोलह दशमलव पांच परसेंट लाभ समेत एक वस्तु का बिक्री मूल्य चार सौ छियासठ रुपए था। समझ में आ रहा है? चार सौ छियासठ रुपया क्या है बाबू, तो इतना परसेंट लाभ सहित विक्रय मूल्य है। इसका मतलब हम कहेंगे कि चूंकि चार सौ छियासठ रुपया बराबर बोलो इतना प्रतिशत लाभ हो रहा है तभी क्रय मूल्य कितना होगा। तो देखो एक बात जान लो, किसी भी वस्तु का कॉस्ट प्राइस अपने आप में सौ परसेंट होता है, और जब कुछ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है तो सेलिंग प्राइस हंड्रेड से ज्यादा होगा आपका।
ठीक है, तो मेरी बात को सुनिएगा, हंड्रेड परसेंट सीपी और इतना परसेंट का जब प्रॉफिट हो रहा है तो सेलिंग प्राइस कितना होगा, जोड़ दो। और अगर लॉस रहता और सेलिंग प्राइस लिखना रहता तो घटा देते। तो जोड़ो बाबू, एक सौ सोलह दशमलव पांच परसेंट हो जाएगा। क्लियर है? यानी चार सौ छियासठ रुपया विक्रय मूल्य जो है वो कितना के बराबर है, तो इतना प्लस इतना के बराबर। इसलिए इसलिए कहता है कि तीन सौ तीस में बेचा गया होता तो कितने परसेंट का नुकसान होता, तो आप निकालो कि इतना रुपया बराबर इतना परसेंट, इसलिए तीन सौ तीस रुपया इक्वल टू व्हाट, तीन सौ तीस रुपया इक्वल टू व्हाट. एक एक नियम सबको आता है ना जी, एक एक नियम सबको आता है। लिखो एक सौ सोलह दशमलव पांच, अब बटा में कितना चार सौ छियासठ और गुणा में कितना तीन सौ तीस आपका। अब देखो बाबू यहां पर सीखो, ये जीरो से जब गुणा करेंगे तो डेसिमल यहां से हट जाएगा आपका, ठीक है। अब काटिए फटाफट, सब लोग तनी काटिए तो छः छः बारह चार सोलह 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 तीन तीन ग्यारह से कट रहा है क्या, छः चार दस नहीं कट रहा है, तेरह से कटेगा नहीं, तेरह से भी नहीं कटेगा। एक बार चेक कर लो बाबू किससे कट रहा है सब लोग। तो सात छः बयालीस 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 चार पाँच चालीस नहीं कट रहा है, तो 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 छः पाँच ग्यारह बारह तेरह तीन तीन छः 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 बारह चार सोलह, हाँ तीन से नहीं कट रहा है, सात से नहीं कट रहा है, नौ से नहीं कट रहा है, आ, सात से नहीं कटेगा, चौदह से कहाँ कटेगा, सीधे काटो यहाँ पर नहीं कट रहा है तो सत्रह से कटेगा, सत्रह दूना चौंतीस है और नहीं कटेगा, उन्नीस से कटेगा, उन्नीस दूना अड़तीस और आठ पे छः छियासी नहीं कट रहा है भाई, बड़ा मुश्किल कर दे रहा है, दो से भी नहीं कटेगा ना, तो उन्नीस इक्कीस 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 तेईस से कट रहा है, नहीं कट रहा है, चौबीस पच्चीस छब्बीस छब्बीस सत्ताईस से कट रहा है, नहीं कट रहा है, अट्ठाईस उनतीस से कट रहा है, उनतीस से कम उनतीस है, उनतीस से कम उनतीस है ना, सत्रह अनुपात पाँच। तो तो यहाँ पर आ, चेक करना पड़ेगा ये कट नहीं रहा है किसी से, ये है ना, मतलब काफी आगे जाकर के ये कट रहा होगा, क्या काफी आगे जाकर के ये कट रहा होगा। तो ऐसा करो यहाँ पर उनतीस से कट रहा है जी, तो उनतीस से कम उनतीस है और कितना बच गया, सत्रह बच गया, तो उनतीस के पहाड़ा में एक सौ छिहत्तर आता है, उनतीस के पहाड़ा में एक सौ छिहत्तर आता है, नहीं चार बार में कैसे आ जाएगा, नहीं ना, इकतीस से कटेगा जी, कहीं तैंतीस से तो नहीं, नहीं कट रहा, नहीं कटेगा। अरे बाप रे, नौ चौके छत्तीस का छः तीन और चार दूना आठ तीन ग्यारह, एक सौ सोलह आ रहा है, नहीं तो नौ छक चौवन है ना, नहीं कट रहा है, तो उनतीस तीस इकतीस, इकतीस से कट रहा है क्या, इकतीस से काटो तो, तो इकतीस से कम इकतीस, नहीं कट रहा है ना? पंद्रह बच गया, इकतीस के पाड़ा में छप्पन आता है, नहीं आता है, नहीं आता है। तो इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस से कट रहा है क्या भाई? इसको काट लेना, ठीक है, इसको काट लेना। आप लोग क्या आंसर कर रहे हैं? सत्रह दशमलव पांच, ठीक है। तो देखिए जब इसको काटिएगा ना तो इसका जो मान आएगा वो मैं बता रहा हूं कितना आएगा, कितना आएगा मैं बता दे रहा हूं। देखो अठारह घटाओगे तो कितना, बेरासी, बेरासी, साढ़े बेरासी बार में कटेगा ये पूरा पूरा। आप करिएगा ना तो साढ़े बेरासी बार में ये पूरा पूरा आपका कट जाएगा। इसका मतलब इसका मान आ गया कितना, साढ़े बेरासी परसेंट आ गया। सुनो बाबू, तीन सौ तीस रुपया का मान आ गया साढ़े बेरासी परसेंट, साढ़े बेरासी परसेंट। अब देखो इस सौ से साढ़े सोलह ज्यादा था तो हम साढ़े सोलह परसेंट का लाभ बोल रहे थे। अब ई देखो इसका मान आएगा साढ़े बेरासी, तो भाई आपको देखना है कि सौ से कितना कम है साढ़े बेरासी, क्या सौ से कितना कम है साढ़े बेरासी, ये चीज आपको देखना है। तो सौ से कितना कम है, साढ़े सत्रह कम है, इसलिए हम क्या बोलेंगे, इतना में बेचने से साढ़े सत्रह परसेंट का लॉस होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, डी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े। देखो तो इसको आप लोग काट लीजिएगा, कितने बार में कटेगा वो मैंने यहां पर बता दिया है आपका, ठीक है। तो इतने बार में आपका कट जाएगा और ये सौ से जितना कम है, साढ़े सत्रह कम है, तो साढ़े सत्रह परसेंट का लॉस कहलाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो ये रहा तुम्हारा सवाल संख्या बारह नंबर, बारह नंबर, बारह नंबर, बारह नंबर। सुनिएगा, कहता है दो वस्तुओं का क्रय मूल्य दो सौ रुपया और छह सौ रुपया है। एक दुकानदार दोनों को बेचकर तीन सौ रुपया का लाभ अर्जित करता है। यदि दुकानदार ने पहली वस्तु को तीस परसेंट के लाभ पर बेचा है तो दूसरी वस्तु को किस लाभ पर बेचा? It's very simple question. सुन लो बाबू, यहां पर पहला वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, दो सौ रुपया है, और दूसरा वस्तु का कितना है, छह सौ रुपया क्रय मूल्य। अब पहली वस्तु पर तीस परसेंट का लाभ हुआ है, ठीक है, तीस परसेंट का लाभ हुआ है, तो ऐसा करो ना, ऐसा करो कि इसका तीस परसेंट कितना होगा, जल्दी बताओ। तीस परसेंट का लाभ हुआ है तो आप बताइए कि दो सौ का तीस परसेंट कितना होगा, साठ रुपया, साठ रुपया, यानी साठ रुपया लाभ हुआ है पहला वस्तु को बेचने से। और सवाल कहता है कि दोनों को बेचने से तीन सौ रुपया का लाभ होता है, जिसमें से साठ रुपया लाभ हुआ पहला को बेचने से तो बाकी बताइए कितना बचा? तो तीन सौ रुपया दोनों पर लाभ हुआ है, जिसमें से पहला पर बेचने से साठ रुपया लाभ है। इसका मतलब तीन सौ में से साठ घटाओ तो कितना बचेगा? दो सौ चालीस रुपया बचेगा। और ये लाभ हुआ है दूसरा वस्तु को बेचने से। तो सवाल क्या कहता है कि वह दूसरी वस्तु को किस लाभ पर बेचता है? भाई दूसरी वस्तु को किस लाभ पर बेचता है? तो लाभ का परसेंट हमसे पूछता है। क्या बाबू? लाभ का परसेंट पूछता है। तो देखो दूसरी वस्तु को बेचने से 240 का लाभ हुआ, तो लाभ गुना में 100 और बटा क्रय मूल्य कितना? 600 हो जाएगा। क्लियर है? देखो दो जीरो से दो जीरो कट गया और छह से चालीस बार में मतलब चालीस percent is the right answer, forty percent is the right answer. आगे बढ़े, अरे कोई डाउट है? बहुत आसानी से कर सकते हो। 200 क्रय मूल्य है पहला वस्तु का और इस पे 30 परसेंट का लाभ हो रहा है। 200 का 30 परसेंट कितना होता है? 60 रुपया होता है। अब 60 रुपया लाभ हो रहा है पहला वस्तु पर, जबकि टोटल प्रॉफिट है 300, तो दूसरे पर कितना प्रॉफिट हो रहा है? तो 300 में से इसको घटा देंगे, 240 का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, 240 का प्रॉफिट हो रहा है। अब भाई परसेंट प्रॉफिट निकालना है तो प्रॉफिट को ऊपर इंटू हंड्रेड अपॉन में सीपी कर देंगे, forty percent is the right answer. आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। लो बाबू तेरह नंबर सवाल सब लोग ध्यान दीजिए। देखिए तेरह नंबर सवाल यहां पर क्या कहता है, सब लोग सुनिएगा। सवाल संख्या तेरह, एक आदमी बीस परसेंट के कुल लाभ पर दो साइकिल बेचता है। लो बीस परसेंट के कुल लाभ पर दो साइकिल बेचता है, दोनों साइकिल पर लाभ है टोटल बीस परसेंट। यदि उसने प्रत्येक को पैंतीस सौ में खरीदा है, लो बाबू प्रत्येक को पैंतीस सौ में खरीदा है, पैंतीस सौ में पहला साइकिल भी खरीदा और पैंतीस सौ में दूसरा साइकिल भी खरीदा, तो सीपी का रेशियो वन इज टू वन होगा। सीपी का रेशियो वन इज टू वन होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पर वन इज टू वन होगा, वन इज टू वन आपका होगा। ठीक है, अब सवाल सब लोग ध्यान से देखिएगा क्या कहता है। कहता है कि पांच परसेंट के लाभ पर पहले व्यक्ति ने बेचा था, ठीक है, तो कितना लाभ परसेंट उसे दूसरे से होना चाहिए। मतलब क्या है कि पहला साइकिल को पांच परसेंट के लाभ पर बेचा है, तो बोलो पहला साइकिल का क्रय मूल्य एक है, अब पांच परसेंट पर बेचा है तो इसमें गुना कर दिए हम प्लस पांच। दूसरा साइकिल का क्रय मूल्य एक अनुपात है, इसको कितना लाभ पर बेचना चाहिए तो इंटू एक्स, जबकि टोटल पर बीस परसेंट लाभ है तो टोटल क्रय मूल्य कितना होगा बाबू, एक एक दो होगा, और टोटल पर बीस परसेंट का लाभ हो रहा है तो इसमें बीस से गुणा। समझ में आ रहा है? अभी इस टाइप का सवाल हम थोड़ी देर पहले किए हैं एक, और उसका भी आंसर इसी के बराबर आ रहा था। तो पहला वस्तु का क्रय मूल्य दूसरा वस्तु का क्रय मूल्य का रेशियो बना लिए। अब पहला वस्तु को पांच परसेंट लाभ पर बेचा जा रहा है, दूसरा वस्तु को कितना था एक्स, अब बराबर टोटल, तो टोटल क्रय मूल्य हो गया दो और टोटल पर बीस परसेंट लाभ, तो बोलो बीस दूना चालीस, अरे पांच जाके घटेगा चालीस में से, तो एक्स का मान पैंतीस हो जाएगा। एक्स का मान पैंतीस मतलब पैंतीस परसेंट लाभ पर दूसरे वस्तु को बेचा गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बोलो भाई क्लियर है? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यहाँ पर ये रहा तुम्हारा अगला सवाल, अगला सवाल यहाँ, अगला सवाल यहाँ पर आपका रहा। चलो भाई चौदह नंबर सवाल पे सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए, चौदह नंबर सवाल पे सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए। देखो बाबू एक बात यहाँ पर, NTPC seventh phase, NTPC seventh phase का एग्जाम जो है तेईस जुलाई से आपका शुरू हो रहा है, चार डेट में आपका एग्जाम होगा, है ना। तो एक बार यहां पर आप ये बताएंगे कि जैसे कितने विद्यार्थियों को इसके लिए क्या चाहिए, टॉनिक बैच चाहिए। टॉनिक बैच में एक्चुअल में हम करने वाले क्या हैं, टॉनिक बैच में हम क्या सोच रहे हैं कि पीछे का छह फेज में, क्या पीछे के छह फेज में बहुत सारे मैथ्स के सवाल पूछे गए हैं, तो हम क्या चाह रहे हैं कि छह फेज में जितने भी मैथ्स के सवाल पूछा गया है उसका निचोड़ जो है, क्या उसका निचोड़ जो है टॉनिक बैच के अंतर्गत हम करा दें, ठीक है। आपका लगभग जान के चलो कि बारह से पंद्रह घंटे का भाई आपका क्लास होगा, बारह से पंद्रह घंटे की क्लास होगा, मैराथन के तौर पर होगा, है ना। चार चार घंटे का तीन शिफ्ट हम रखेंगे, चार चार पांच पांच घंटे का आपका, ठीक है। तो ये बैच कितने विद्यार्थियों को चाहिए, जिन्हें चाहिए एक बार कमेंट में सब लोग जो है आप एक्स लिख करके मैसेज करो, ठीक है। हम थोड़ा सा जानना चाहते हैं कि कितने विद्यार्थी को ये चाहिए ताकि चीजें लाया जा सके, और ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी का डिमांड होगा तो ये चीज को हम लाएंगे। क्या बाबू, सेवेंथ फेज तेईस जुलाई से शुरू हो रहा है, इससे जस्ट पहले जो है टॉनिक बैच, जिसमें पीछे के छह फेज में जितने भी मैथ्स के सवाल पूछा गया है उसका निचोड़ जो है हम लाना चाह रहे हैं, और ये बहुत सेवेंथ फेज में सारे विद्यार्थी को फायदा करेगा। प्रैक्टिस के पर्पज से भी आप जुड़ सकते हैं। तो जिन विद्यार्थी को चाहिए एक बार जल्दी से एक्स कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, हमें आइडिया मिलेगा कितने लोग को चाहिए यहां पर, ठीक है। जल्दी से एक बार कमेंट सेक्शन में एक्स लिख करके बताओ, हम देखना चाहते हैं कितने विद्यार्थी को रियल में ये चीज आपको चाहिए। थोड़ा सा आइडिया लेना चाहते हैं, लाने से पहले हम आइडिया लेना चाहते हैं, ठीक है।
चलिए आ रहा है जी कमेंट लोगों का, हैं? चलो आगे बढ़े बाबू, आगे बढ़ते हैं। चलो तो देखो यहाँ पर आ, इसके बारे में इसका जो बैच होगा आपका आ, लाएंगे, ठीक है। और आज रात में जो है, आज रात में एक वीडियो हम देंगे, एक वीडियो हम देंगे छोटा सा आपका दो तीन मिनट का, और उसमें जो है सारा पूरा इंफॉर्मेशन जो है आपका टॉनिक के बारे में आपका होगा, ठीक है। टॉनिक है, देखो फ्री नहीं होगा, हर चीज को फ्री नहीं कह सकता, फ्री करते हैं आप लोग यार, पढ़ते नहीं हो, ठीक है। एक मामूली सा फी रखेंगे, इक्यावन रुपया आपका रखेंगे, इक्यावन रुपया रखेंगे, और इक्यावन रुपया में पूरा छह पेज का निचोड़ आपको हम बता देंगे, ठीक है। और बहुत ही मिनिमम फी है, ये कोई फी नहीं है, बस बिजली बत्ती का चार्ज आपसे हम लेंगे, ठीक है। पूरा डिटेल आज रात एक वीडियो छोटा सा मिलेगा, उसको आप देख लीजिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम सवाल पे। लो बाबू, एक पायदान में बहत्तर रुपए में बिक्री करने पर बढ़ी को दस परसेंट की हानि होती है, समझ में आ रहा है। तो छियानवे रुपए में पायदान को बेचने पर उसे कितने परसेंट का लाभ होगा? It's very simple question. देख लो यहां पर बहत्तर में बेचने से दस परसेंट का हानि हो रहा है, मतलब ये नब्बे परसेंट है, समझ में आ रहा है। इसलिए इसलिए कर छियानवे में बेचने से क्या होगा, तो चूंकि बहत्तर बराबर है नब्बे परसेंट का, तो छियानवे बराबर है कितने परसेंट का, निकालिए तो देखिए कितना होगा, नब्बे और बटा में बहत्तर और गुणा में छियानवे होगा। अरे एक एक नियम लगा दो यार, अब काटो जल्दी से। तो देखो चौबीस तीये बहत्तर, चौबीस चौके छियानवे और तीन से तीस बार में तो तीस चौके एक सौ बीस परसेंट आ गया, ठीक है। सुनो, बहत्तर रुपये नब्बे परसेंट के बराबर है, ये नब्बे परसेंट बता रहा है दस परसेंट लॉस को, जबकि छियानवे रुपये जो है एक सौ बीस परसेंट के बराबर है, तो एक सौ बीस परसेंट क्या बता रहा है, सौ से कितना ज्यादा है बीस, तो ये बीस परसेंट लाभ को बता रहा है। क्या बीस परसेंट लाभ को बता रहा है, मतलब ये है कि छियानवे बेचने से बीस परसेंट का लाभ होगा। कहां गया, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़े, चलो भाई, कोई डाउट किसी को? तो बहत्तर में बेचने से दस परसेंट का लॉस हो रहा है, तो बहत्तर ही क्या है, विक्रय मूल्य, बहत्तर में बेचने से तो विक्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य, ठीक है। और ये नब्बे परसेंट के बराबर है, तो कह रहे छियानवे में बेचने से क्या होगा, तो छियानवे का मान निकालेंगे, आया एक सौ बीस परसेंट विक्रय मूल्य, और एक सौ बीस परसेंट किस बात का रिप्रेजेंट करता है, बीस परसेंट प्रॉफिट को बताता है। देखो सौ से जितना ज्यादा रहेगा उतना लाभ कहलाएगा, और सौ से जितना कम रहेगा उतना हानि कहलाएगा, ठीक है। चलो बाबू आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़िए, देखिए पंद्रह नंबर सवाल क्या कहता है, सुन लीजिए। पंद्रह नंबर सवाल, एक दुकानदार को एक वस्तु नौ सौ उन्यासी में बेचने पर ग्यारह परसेंट की हानि होती है, ठीक है, यही टाइप का सवाल है। नौ सौ उन्यासी में बेचने से ग्यारह परसेंट की हानि होती है, मतलब ये नवासी परसेंट के बराबर है। अरे सौ से ग्यारह घटाओ ना जी, नवासी के बराबर है विक्रय मूल्य। इसलिए इसलिए करेंगे इतना में बेचेंगे, बारह सौ बत्तीस में बेचेंगे, तब क्या होगा, कितना परसेंट का लाभ होगा? तो हम निकाल लिए बारह सौ बत्तीस का मान कितना होगा। चलो बाबू अब देखो यहां पर क्या होगा, तो नवासी और बटा में कितना होगा नौ सौ उन्यासी और गुणा में हो जाएगा बारह सौ बत्तीस। अब इसको फटाफट सॉल्व कर दो भाई, कटेगा जी, कटना तो चाहिए। ग्यारह से काटो भाई, तो ग्यारह अठे अठासी और ग्यारह नौ निन्यानवे। फिर देखो ग्यारह से काटो तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह और ग्यारह दूना बाईस। क्लियर है? अब नवासी से नवासी कट गया तो आ गया एक सौ बारह परसेंट आ गया। इसका मान क्या आ गया एक सौ बारह परसेंट। अब एक सौ बारह परसेंट किस बात को रिप्रेजेंट करता है? बारह प्रतिशत लाभ को रिप्रेजेंट करता है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अभी यही सवाल पीछे में भी था आपका। आगे बढ़े, बोलो भैया कोई डाउट है? पप्पू कुमार, रोशन मिशन हंड्रेड, मिथिलेश कुमार, सुजीत कुमार, मुकेश, अरुण, निवास, निवास, यस निवास। आगे बढ़े, आशीष, दीपक यादव, मुक्ति कुमार, प्रियंका, बबलू। गरीब पर भी ध्यान दीजिए, गरीब कौन है यार, है ना, गरीब कोई नहीं है, बस मन से अमीर होना चाहिए आपका। और गरीब अगर हो तो इसका वजह कौन है? मेहनत करो, मेहनत करो, अमीर बनो यार, है ना। आजकल जमाना ऐसा हो गया है जो एक दूसरे पर कोई कह सकते हैं रहम करने वाला नहीं है भाई। कलयुग आ गया, घोर कलयुग मैं बता रहा हूं, लेकिन मैं कर रहा हूं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। एक विद्यार्थी वाला फी को ग्यारह रुपया कर दीजिए, ई फ्री में दे रहे हैं तो फिर ये कैसे होगा, इसका भी फी हमको दो फिर, हैं? <laughs> इसे बनिया वाला दिमाग मत लगाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है यहाँ पर ये पढ़ाई ना है जी, तब सोलह रुपये, सोलह नंबर में क्या कहता है, मिस्टर राजेश साढ़े सत्ताईस रुपये का एक खिलौना खरीदता है और इतने में बेच देता है। इट्स वेरी सिंपल, इतना में खरीदता है भाई, सीपी है, सीपी है, और इतना में बेच देता है तो ये एसपी है। भाई कितने परसेंट का लाभ होगा? तो इट्स वेरी सिंपल। देखो इससे कितना ज्यादा है, इससे कितना ज्यादा है भाई, तो एक रुपये दस पैसे ज्यादा है, है कि नहीं जी? तो एक रुपये दस पैसा का लाभ हो गया, तो लाभ गुणा एक सौ और बटा में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना सत्ताईस दशमलव पांच जीरो। अब चलिए बाबू यहां पर ध्यान दीजिए, देखिए दो अंक के पहले डेसिमल ऊपर और दो अंक के पहले डेसिमल नीचे कट गया आपका, ठीक है। अब देखो पच्चीस से काटो इसको चार बार में और पच्चीस से इसको काटो आप, तो पच्चीस से कितना बार में कटेगा जी? सत्ताईस सौ तो सत्ताईस दोनों चौवन, एक सौ आठ और दो, एक सौ दस बार में कटेगा, ठीक है। अब एक सौ दस से एक सौ दस कट गया तो चार आया ना जी, तो चार परसेंट लाभ ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अरे भैया बोल दो, क्लियर है? क्लियर है? जो विद्यार्थी अभी तक सेशन को लाइक नहीं किए हैं जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है। और नए लोग जो भी हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर दिन दो टाइम क्लास लगती है मैथ्स की। एक आपका रात के साढ़े आठ बजे आज स्टार्ट किए हैं प्रॉफिट एंड लॉस, और एक आपका सुबह में लगता है मेरे भाई ग्यारह बजे आपका, ठीक है। ये मैथ्स की। और रीजनिंग की क्लासेज आपका सुबह में आठ बजे लगती है, रीजनिंग की क्लासेज जो है सुबह में आठ बजे लगती है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े। सवाल संख्या सत्रह आप सारे लोग ध्यान दीजिए। कहते हैं प्रत्येक पंद्रह हजार की दर से पंद्रह लैपटॉप खरीदा। एक बात बताओ बाबू, सीपी कितना होगा? एगो लैपटॉप का पंद्रह हजार, तो पंद्रह लैपटॉप का तो गुना कर देंगे, बोलो पंद्रह पंद्रह है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस हजार, ये हो गया टोटल कॉस्ट प्राइस हो गया पंद्रह लैपटॉप। अब करें सभी को, सभी को, सभी को क्या करें कि two point two point nine seven lakh, two point nine seven lakh में क्या किया, बेच दिया। तो टू पॉइंट नाइन सेवन लाख है, इसका मतलब क्या है जानते हो? इसका मतलब समझते हो? टू पॉइंट नाइन सेवन लाख का मतलब होता है दो लाख संतानवे हजार, दो लाख संतानवे हजार, दो लाख संतानवे हजार में बेच दिया। तो भाई क्रयमूल्य पता है, भी क्रयमूल्य पता है, तो बोलो लाभ हानि परसेंट निकलेगा कि नहीं निकलेगा? कहता है लाभ परसेंट कितना होगा, लाभ परसेंट कितना होगा। इट्स वेरी सिंपल. देखो तीन तीन जीरो आप चाहे तो दोनों में उड़ा भी सकते हो जब लाभ परसेंट चाहिए तो, कोई दिक्कत नहीं है। अब बोलो कितने का लाभ हो रहा है बाबू, इससे ही कितना ज्यादा है, तो सात में से पांच घटाओ दो, और नौ में से दो घटाओ सात, बहत्तर का लाभ हो रहा है। तो लाभ गुना एक सौ और बटा क्रयमूल्य कितना, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस। अब काटिए पच्चीस से चार बार में, पच्चीस से नौ बार में, नौ से आठ बार में, तो आठ चौके बत्तीस परसेंट, आठ चौके बत्तीस परसेंट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बोलिए कोई डाउट है किसी को तो आगे बढ़े। हाइट एंड डिस्टेंस पढ़ाइए, कुछ लोग का कमेंट आ रहा है यार सुबह में ही ग्यारह बजे क्या पढ़ा रहे हैं, ट्रिगोनोमेट्री पढ़ा रहा है तो उसमें हाइट एंड डिस्टेंस तो होगी ही होगी ना, हाँ टेंशन का ले रहे हैं, सब हो जाएगा। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। अट्ठारह नंबर सवाल देखो अब, अट्ठारह नंबर सवाल कहते हैं एक वस्तु का भी क्रयमूल्य इतना रुपया और इसका क्रयमूल्य इतना है, इसका मतलब क्या, खरीदे इतना में।
और बेच रहे हैं इतना में, तो क्या हुआ, ज्यादा में बिका तो लाभ हो गया, लाभ हो गया। अब जल्दी से बोलो विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटा के कितना का लाभ हुआ, तो आठ में से जीरो घटा आठ, पांच में से जीरो घटा कितना, पांच में से पांच घटा जीरो, और चार में से तीन घटा एक, तो एक सौ आठ रुपये का लाभ हो गया। तो लाभ गुणा एक सौ और बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना तेरह सौ पचास, तेरह सौ पचास। लो बाबू काटिए, पच्चीस से ही कट जाएगा चार बार में, और पच्चीस से इसको काटो कितने बार में कट रहा है भाई, चौवन बार, और चौवन से ही कट जाएगा दो बार में, तो चार दूना आठ परसेंट लाभ, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। राजेश गुप्ता जी, सोलू सिंह निवास, आगे बढ़े। मिस्टर नीरज, कोई डाउट? आगे बढ़ते हैं, कोई डाउट हो तो बोलिएगा। आगे बढ़ते, ये रहा तुम्हारा सवाल संख्या उन्नीस, आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए। कहता है कि एक दुकानदार क्रिकेट के बल्लों को इस प्रकार बेचता है कि पैंतीस बल्लों का विक्रय मूल्य पचास बल्लों के क्रय मूल्य के बराबर। लो बाबू क्या बोलता है, पैंतीस बल्ले का सेलिंग प्राइस पचास बल्ले का कॉस्ट प्राइस के बराबर है, ऐसा बोल रहा है। देख लो, पैंतीस बल्लों का विक्रय मूल्य बराबर पचास बल्लों का क्रय मूल्य है। यहां पर पांच से काटोगे सात बार में, पांच से कटोगे दस बार में। अब सीपी का रेशियो इधर वाला हो गया, एसपी का रेशियो इधर वाला हो गया। बोलो खरीदे सात में बिकेगा दस में, खरीदे सात में बिकेगा दस में, तीन का प्रॉफिट हो गया, तीन का प्रॉफिट हो गया। सवाल कहता है परसेंट प्रॉफिट बताओ, तो प्रॉफिट इंटू हंड्रेड और नीचे में सीपी। बोलो भैया सीपी कितना है, सात है, सात है, तो तीन सौ में हम सात से क्या करेंगे, भाग कर देंगे, आपका उत्तर हो जाएगा। तो तीन सौ में सात से अगर हम भाग करेंगे तो जहां तक हमें लग रहा है कि आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी बताइए, कुछ गड़बड़ हो गया क्या जी? पैंतीस का विक्रय मूल्य बराबर पचास का क्रय मूल्य, तो पांच से सात बार में, पांच से दस बार में, खरीदे सात में बिका दस में, तो तीन का लाभ हो गया। तो लाभ गुना सौ बटा क्रय मूल्य। अब देखो तीन सौ बटा सात हो गया, तनी भाग दो तो भाग दीजिए, तो सात चौके अट्ठाईस, बयालीस हो जाएगा जी, बी नंबर वाला ना होगा, बयालीस दशमलव आठ तीन परसेंट हो जाएगा भाई, बयालीस दशमलव। देखो अमित कुमार अभी जो है एक्स टाइप कर रहा है भाई, एक्स अभी टाइप कर रहा है। ऐसे भी देख लो पूरा पूरा नहीं कट रहा है, तो ई ऑप्शन तो कभी होगा नहीं, ई ऑप्शन तो कभी होगा नहीं। आई जानते हो ही कब आता है, जब एक तिहाई रहता है तब आता है, तो ई भी नहीं होगा तो कौन होगा, बी ए आपका होगा। एकदम पॉइजन कंसेप्ट है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बाबू, सवाल संख्या बीस। देखिए बीस नंबर सवाल कहता है सोलह परसेंट लाभ के साथ एक वस्तु का विक्रय मूल्य चार सौ पैंतीस रुपये था, ठीक है। अब कहता है इतना पर बेचा जाए तो हानि परसेंट कितना होगा, तो बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। देखिए यहां पर कि चूंकि 435 की जो विक्रय मूल्य है ना, ये 16 परसेंट लाभ के लिए है, मतलब ये 116 परसेंट के बराबर है। इसलिए इसलिए करेंगे 330 में बेचेंगे तो 330 में बेचेंगे तो क्या होगा, तो आप 330 का मान निकालिए। अरे एक एक नियम लगा लिए हम कि चूंकि 435 बराबर 116 परसेंट, 116 परसेंट क्यों लिख रहे हैं, तो बेचने पर ही विक्रय मूल्य है, और जब लाभ होता है ना तो विक्रय मूल्य का मान 100 से ज्यादा होता है, तो विक्रय मूल्य 116 होगा, तो इतना बराबर 116, इसलिए 330 इक्वल टू व्हाट, 330 इक्वल टू व्हाट। अब काटो बाबू, काटो, यहाँ पर अगर कुछ कट रहा है तो, तो देखो आ, कितना हो जाएगा, जल्दी यहाँ पे लिखते हैं तो 116 और बटा में कितना 435 और गुणा में 330 हो जाएगा। अब फटाफट इसको काटना है, देखो पांच से पहले काटिए ना, पांच अठे चालीस और पांच सते पैंतीस, और पांच से काटो पांच छत्तीस पांच छत्तीस, ठीक है। तीन से काटो इसको उनतीस बार में, और इसको काटो तीन से काटो इसको बाईस बार में, और उनतीस दूना अंठावन, उनतीस चौके चार बार में कट रहा है तो बाईस चौका अट्ठासी परसेंट आ गया, यानी इसकी जो वैल्यू आ गया ना वो अट्ठासी परसेंट आ गया। अब अट्ठासी परसेंट किस बात का रिप्रेजेंट करता है, सौ से अट्ठासी कम कितना है तो बारह, मतलब अट्ठासी परसेंट विक्रय मूल्य बारह परसेंट हानि को बताता है। तो आंसर कौन होगा, सी नंबर बारह परसेंट। इसका जब परसेंटेज निकाले तो अट्ठासी परसेंट आया, और अट्ठासी परसेंट सौ से बारह कम है, इसलिए इतना में बेचने पर बारह परसेंट की हानि होगा आपका। आगे बढ़े, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। एक लड़का क्या बोल रहा है, आज के बाद नहीं बोलेंगे। क्या नहीं बोलेंगे भाई, क्यों नाराज हो गए हमसे बोल रहे हैं फिर किसी और से आपस में कपास्टिंग कर रहे हैं। आगे बढ़िए, सवाल संख्या इक्कीस। लो बाबू इक्कीस नंबर सवाल क्या कहता है, कह रहे इतना रुपया में एक मेज बेचकर एक दुकानदार को इतना की हानि होती है। तो सवाल कहता है कि उसकी हानि का परसेंटेज कितना है। सुनो बाबू, इतना में बेचकर ये क्या है, विक्रय मूल्य है, आ इतना की हानि होती है मतलब ये लॉस है, लॉस है। तो क्रय मूल्य पहले निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि हानि प्रतिशत होता है हानि गुना सौ बटा में क्रय मूल्य होता है, ठीक है। अब सुन लो, यहां पर सीपी लिखना है, सीपी लिखना है तो देखो इतना में बेच रहे हैं, इतना का हानि हो रहा है, इसका मतलब खरीदे थे कितना में? खरीदे थे ज्यादा में। अरे ज्यादा में खरीदे होंगे अब कम में बिका होगा तब ना हानि हुआ है। तो क्रयमूल्य लिखने के लिए हम विक्रयमूल्य और लॉस को जोड़ देंगे। जोड़ो जल्दी से, जीरो आठ सात पंद्रह का पांच एक और आठ और जीरो आठ और एक हाथ में तो नौ हो गया, नौ हो गया और सोलह और एक सत्रह हो गया। बाबू जोड़ देंगे तो क्रयमूल्य इतना हो जाएगा। सोचो लॉस कब होता है? जब खरीदते थे हम ज्यादा में और बिकता था कम में, तो कम में बिका इसलिए इतना हानि हो रहा है। तो भाई खरीदा था कितना में, जोड़ दो, ये क्रयमूल्य हो गया। अब कहता है कि हानि परसेंट बताओ भाई, हानि परसेंट बताओ। तो देखो हानि परसेंट क्या होता है, हानि दस सौ अस्सी को ऊपर और गुना में एक सौ और बटा में क्रयमूल्य। क्रयमूल्य कितना होगा? सत्रह हजार नौ सौ पचास होगा, सत्रह हजार नौ सौ पचास होगा। अब फटाफट काटो इसको, तो जीरो से जीरो कट गया, ठीक है। और काटिए, पाँच से काटो इसको बीस बार में और पाँच से यहाँ पर काटो तो पाँच दिए पंद्रह और पाँच पचे पच्चीस है, पाँच नवा पैंतालीस, तीन सौ उनसठ बार में कट गया, ठीक है। और देखो तो कुछ कटेगा जी, और कटेगा कुछ, कटना तो चाहिए। देखो भाई कुछ कट रहा है तो बताओ आप। उनतीस से कट रहा है क्या? एक सौ आठ तो सत्ताईस दूना चौवन, सत्ताईस से कट रहा है क्या? देखो तो सत्ताईस से कम सत्ताईस और आठ पे नौ नवासी नहीं कटता है आप, पूरा पूरा नहीं कट रहा है। तो भाई कोई बात नहीं, भाग दे देंगे अब। एक सौ आठ का डबल कितना हो जाएगा? दो सौ सोलह पर एक जीरो, यानी इक्कीस सौ साठ हो गया। और इक्कीस सौ साठ में हम तीन सौ उनसठ से हम डायरेक्ट भाग दे देंगे, डायरेक्ट भाग दे देंगे, है ना। तो इससे जब भाग दीजिएगा तो छः पॉइंट सब में दिख रहा है, तो छः बार में तो भाग लगेगा ही लगेगा, ठीक है। पूरा पूरा भाग नहीं लगेगा तो ये उत्तर नहीं होगा। तो यहां पर देखो छह बार में भाग लगेगा, अब दशमलव के बाद फिर भाग नहीं लगेगा, दशमलव के बाद खाली एक बार और भाग दे दीजिएगा। अगर दो बार में भाग लगेगा तो दो, एक बार में भाग लगेगा तो एक और आ, चार बार में भाग लगेगा तो चार आपका हो जाएगा। तो दशमलव के बाद सिर्फ जो है एक बार आप सारे विद्यार्थियों को भाग देना है आप, ठीक है। तो सब लोग भाग दीजिएगा, तो छह पॉइंट अगर एक होगा तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े।
अरे देखो कुछ मिस्टेक हो रहा है यार, मिस्टेक हो रहा है। देखो यहाँ पर 6.01 बार में कटता है। देखो अगर कोई भाग दिए होंगे तो दे लीजिएगा, देख लीजिएगा। सिक्स पॉइंट पॉइंट के बाद जीरो बार में कटता है, six point zero one, six point zero one, six point zero one के बाद कटता है। तो 6.01 में अगर कटता है तो दशमलव के एक अंक तक पूर्णांकित कहता है। तो दशमलव के बाद जीरो वन आया है तो दशमलव के बाद एक अंक लेंगे तो जीरो ना होगा जी, और ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, सी नहीं होगा, डी नहीं होगा। आप भाग देके देखिएगा 6.01 आएगा। अब दशमलव के बाद एक अंक तक लेना है, एक अंक तक लेना है तो दशमलव के बाद एक अंक ले लो तो 6.0, 6.0 आपका होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 6.01 एक अंक लेंगे तो 6.0 ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा आपका, D is the right answer, D is the right answer. ठीक है, आगे बढ़े। एक संदीप क्या बोल रहा, तीन सौ उन्यासी होगा। अच्छा इसको काटने पर चेक कर ले रहे हैं, जीरो से जीरो कटा, पांच से पांच से भाग दो तो पांच दिया पंद्रह और दोपहर नौ उनतीस, तो पाँच पचे पच्चीस और चार पे पाँच पैंतालीस, पाँच नौ पैंतालीस, मारेंगे इतना ना, ठीक तो है। आगे बढ़ते हैं, चलो बाबू इक्कीस बाईस नंबर पे आ जाते हैं। क्या कहता है सुनिएगा, कहता है कौशिक ने एक खिलौना 160 में खरीदा और इसे इतना में बेच दिया। लो बाबू 160 में खरीदा और 180 में बेच दिया तो 20 का लाभ हुआ, तो लाभ परसेंट आप निकाल लीजिएगा। ये रहेगा होमवर्क और सारे विद्यार्थी को कमेंट सेक्शन में इसका आंसर भी बताना है आप। ठीक है, चलो बाबू आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सवाल संख्या 23 आप सब लोग ध्यान दीजिएगा। 23 नंबर सवाल क्या कहता है, देखिए 23 नंबर सवाल क्या कहता है, देखो 23 नंबर सवाल, एक वॉशिंग मशीन का विक्रय मूल्य इसके क्रय मूल्य का, इसका मान बताओ कितना है, इसका मान बताओ जल्दी से, चार बटा तीन है, चार बटा तीन। क्या बाबू कहता है वॉशिंग मशीन का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का, क्रय मूल्य का तो नीचे वाला सीपी होगा और ऊपर वाला एसपी होगा, एसपी होगा, चार बटा तीन है। अब खरीदे तीन में बिका चार में तो एक का लाभ हो गया, तो लाभ गुणा एक सौ और बटा क्रय मूल्य नीचे वाला तीन, तो भाई बोलो कितना हो जाएगा, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट लाभ हो जाएगा। आगे बढ़ जाए, आगे बढ़े, आगे बढ़े भाई। चलिए, तो ये रहा सवाल संख्या आपका 24 आप सारे विद्यार्थियों के सामने। ये रहा सवाल संख्या 24 आप सारे लोगों के सामने। देखो बाबू, 24 नंबर सवाल क्या कहता है, अरे एक व्यापारी इतना रुपया में, ध्यान देना इस सवाल समझना है, क्या समझना है सवाल, ये समझना है, रटना नहीं है। इतना रुपया में 18 खाट बेचकर 3 खाट के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। सोचो, इतना रुपया में 18 गो खाट बेचे, खाट मतलब वही हो गया खटिया, खटिया है ना, चारपाई। तो 16,800 रुपया में हम 18 गो खटिया बेचे और 3 गो खटिया के बराबर लाभ हुआ। क्या? 3 गो खटिया के बराबर लाभ हुआ। इसका मतलब समझ में आ रहा है? इसका मतलब ये हुआ कि 18 और 3 कितना, 21, 21, 21 गो खटिया के बराबर हमको मूल्य प्राप्त हो गया। ये जो हमको मिला ना, हम इतना रुपया में बेचे 18 गो, बेचे इतना रुपया में 18 गो, लेकिन ये जो मूल्य हमको प्राप्त हो गया 16,800 रुपया, ये जो हमको मिला ना, ये होगा भाई 21 खाट का सीपी हो गया। सोचने वाली बात है कि 18 गो खटिया को बेचने से मेरा 21 गो खटिया का मूल्य निकल गया। क्या? 21 गो खटिया का मूल्य निकल गया भाई। सोचो, तभी तो 3 खटिया के बराबर लगभग 18 गो हम बेचे, हमको 21 गो खटिया के बराबर आ गया, 21 खटिया का मूल्य हमारे पास आ गया, तो इसका मतलब 3 खाट का प्रॉफिट हो गया आपका। समझ में आ रहा है? 3 खाट का प्रॉफिट हो गया। तो याद रखना, इतना खाट का क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो लाभ जब होगा तो वैसी स्थिति में हम जोड़ देंगे और 21 खाट का सीपी इतना हो जाएगा। कह रहे एक खाट का क्रय मूल्य बताओ, तो 21 से काट दो इसको, 21 से काट दो तो इक्कीस अठे एक सौ अड़सठ, आठ सौ रुपया हो जाएगा एक खाट का क्रय मूल्य। ऑप्शन नंबर कौन सा, सी। तो इस टाइप का सवाल अगर समझ गए तो बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो इसी टाइप का और सवाल जरूर इस चैप्टर में मिलना चाहिए आपका। ठीक है, लो बाबू यहां पर तनी देखिए इस सवाल संख्या 25 क्या कहता है। एक वस्तु को बेचकर मदन ने उसके क्रय मूल्य के एक चौथाई के बराबर लाभ अर्जित किया। क्या बाबू? एक वस्तु को बेचकर मदन ने क्रय मूल्य का एक चौथाई के बराबर लाभ अर्जित किया। अरे भैया देख लो, क्रय मूल्य का एक चौथाई, तो नीचे वाला आपका सीपी होगा और लाभ अर्जित किया ऊपर वाला लाभ होगा। नीचे वाला सीपी ऊपर वाला लाभ, क्या नीचे वाला सीपी ऊपर वाला लाभ आपका होगा।
ठीक है, अब सुनिएगा यहां पर, इसके बाद अब खरीदे चार में और प्रॉफिट हुआ एक का, तो इसका मतलब बिका होगा कितने में, पांच में। अरे सेलिंग प्राइस का रेशियो कितना बनेगा, फाइव बनेगा आपका, फाइव बनेगा। खरीदे चार में और एक का प्रॉफिट हुआ तो बिकेगा कितना है भाई, पांच में बिकेगा। अब कहता है कि यदि उसने इसे 375 में बेच दिया, इसका मतलब क्या है कि पांच रेशियो बराबर 375 है, तो 375 में पांच से भाग दो, एक रेशियो का मान निकल जाएगा। हमसे क्रयमूल्य पूछता है जो कि चार के रेशियो में है, तो चार से गुणा कर देंगे, क्रयमूल्य हो जाएगा। अरे होगा कि नहीं होगा, काटो भाई, पांच से काटो इसको कितना पचहत्तर बार में, और पचहत्तर चौके कितना तीन सौ, तीन सौ is the right answer, option number C हो जाएगा। अरे होगा कि नहीं होगा, चलो भाई C is the right answer, C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर चलते हैं। 26 नंबर तनी समझिएगा सवाल। 26 कहता है सत्रह गेंद को 720 रुपया में बेचने पर पांच गेंद के क्रयमूल्य के बराबर हानि होती है। ठीक है, तो सत्रह गेंद को 720 में बेचते हैं और जानते हो पांच गेंद के क्रयमूल्य के बराबर क्या हानि होता है, हानि होता है। इसका मतलब सत्रह में से पांच घटा दो, हानि हो रहा तो घटा देंगे। एक और सवाल अभी थोड़ी देर पहले मिला था, एक सवाल पहले जिसमें लाभ हो रहा था तो अट्ठारह और तीन इक्कीस जोड़ के कर दिए थे। हानि हो रहा घटा देंगे तो सत्रह में से पांच घटेगा बारह, और बारह गेंद का जो क्रयमूल्य होगा वो आपका ये सात सौ बीस रुपया हो जाएगा। सोचने वाली बात है, सवाल को सोच के आप आसानी से बोल सकते हो। सुनो भाई, सत्रह गेंद को हम बेच दिए इतना में, अब पांच गेंद के बराबर हमको क्या हो गया, हानि हो गया। सोचो भाई, पांच गो गेंद के बराबर घाटा लग गया, इसका मतलब जानते हो कि जो पैसा हमको मिला ना, ये बारह गो गेंद के बराबर मिला। बेच दिए तो सत्रह गो बॉल, हमारे दुकान से सत्रह बॉल निकल गया, लेकिन जो हमको प्राप्त हुआ वो बारह गेंद के बराबर प्राप्त हुआ। मतलब समझो कि पांच को ज्यादा बॉल दे दिए, अब पैसा प्राप्त हुआ बारह के बराबर, तो पांच को के बराबर हानि होगा ना जी। तो इस सवाल को समझना है। अब सवाल कहता है कि एक गेंद का क्रय मूल्य बताओ कितना होगा, तो इट्स वेरी सिंपल, बारह एकम बारह और बारह से काट दो साठ बारह, तो एक गेंद का क्रय मूल्य साठ रुपया हो जाएगा। या फिर ऐसे याद रख सकते हो, हानि जब होता है तो घटा के लिख देते हैं और लाभ होता है तो फिर जोड़ के लिख देते हैं।
आगे बढ़े, चलो भाई ये रहा सवाल संख्या तुम्हारा नेक्स्ट सत्ताईस नंबर सवाल, क्वेश्चन नंबर 27 क्या कहता है, ध्यान दीजिए। कहता है जैक एक पोशाक को 1440 में बेचता है और 20% की प्रॉफिट कमाता है, तो भाई सीपी कितना होगा, जरा देख लो। 20% को हम एक्चुअल में कहते कितना है, तो 20% को हम एक बटा पाँच बोलते हैं, क्लियर है। अब देखो नीचे वाला क्या होगा भाई सीपी, और ऊपर वाला क्या होगा प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा। तो एएसपी का रेशियो कितना होगा, तो खरीदे पांच में एक का लाभ हुआ तो बिकेगा छह में, छह में। अब देखो इतना में बेचता है तो ये विक्रय मूल्य है, छह अनुपात बराबर इतना है। अरे भैया छह अनुपात का मान है, छह से भाग दे दो तो एक अनुपात का मान निकल जाएगा। क्रय मूल्य पूछता है जो कि पांच के अनुपात में है तो पांच से गुणा कर दो, हो गया क्रय मूल्य। नहीं छह से काटो भाई 240 बार में, और 240 को पांच से गुणा कर देंगे तो कितना 1200, और 1200 रुपए is the right answer, option number कौन सा सी हो जाएगा। बोलो भाई होगा कि नहीं होगा, अरे बोल भी दो। आगे बढ़े, चलो ये रहा तुम्हारा अगला सवाल, सवाल संख्या 28। सब लोग ध्यान दीजिए बाबू, सवाल संख्या 28 देखिएगा। कहता है कि एक ट्रांजिस्टर को 572 में बेचने पर एक दुकानदार को ट्रांजिस्टर के क्रय मूल्य के 30% के बराबर लाभ होता है। ठीक है बाबू, 30% के बराबर लाभ होता है। ठीक है, तो क्रय मूल्य बताओ। तो सुन लो, 30% के बराबर लाभ हो रहा है तो विक्रय मूल्य कितना होगा, 130% हो जाएगा। ठीक है, सुन लीजिए, 30% के बराबर जब प्रॉफिट हो रहा है तो सेलिंग प्राइस 130% होगा। क्या 130% आपका होगा। अब कुछ नहीं करना है तो 572 क्या है, विक्रय मूल्य ही तो है, आई 130% के बराबर है, तो भाई 130 से भाग दे देंगे तो 1% का मान निकल जाएगा। क्रय मूल्य पूछता है तो 100 से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। अरे बोलो ना, बोलो जल्दी से, जीरो से जीरो कट जाएगा। अब 13 से भाग दो भाई तो पक्का कटना चाहिए, तो तेरह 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 चौके बावन, तेरह चौके बावन, तेरह चौके बावन और तेरह चौके बावन, यानी चौवालीस गुना दस चार सौ चालीस इज द राइट आंसर। सोचो प्यारे, इतना में बेचने से थर्टी परसेंट के बराबर प्रॉफिट हो रहा है, इसका मतलब सेलिंग प्राइस वन थर्टी होगा, तो one thirty percent equal to इतना, तो वन थर्टी से भाग कर दिए, एक परसेंट का मान निकल गया। अब क्रय मूल्य पूछता है इसलिए सौ परसेंट सौ से गुणा कर दिया, सॉल्व हो गया।
बोलो भाई, आगे बढ़े ना, चलो बढ़ते रहो, एकदम बढ़ते रहो प्यारे। सवाल संख्या उनतीस पे चल चलो, उनतीस पर चल चलो बाबू। आ उनतीस पर देखो लगा देंगे माथा हम, उनतीस पर क्या लगा देंगे, माथा लगा देंगे, माथा लगाना है उनतीस, उनतीस में बाबू माथा लगाना है, सुन लीजिए माथा लगाना है। एक विक्रेता बारह परसेंट लाभ पर बारह कुर्सी, तो भाई बारह परसेंट लाभ पर बारह कुर्सी, तो टोटल लाभ कितना हो गया, बार बार एक सौ चौवालीस परसेंट। अरे होगा कि नहीं जी, एकदम सीधे सोचो, सीधे सोचो, एग्जाम में इतना टाइम नहीं रहता है, बार बार एक सौ चौवालीस परसेंट टोटल लाभ हो गया, एक सौ चौवालीस परसेंट हो गया। अब कहता है तीन परसेंट हानि पर चार कुर्सी, तो टोटल हानि कितना हो गया, चार तीय बारह, बारह हानि हुआ। सोचो यहां पर एक सौ चौवालीस का लाभ हुआ और तीन परसेंट हानि के हिसाब से चार कुर्सी, तो चार तिया बारह परसेंट यहां पर हानि हो गया भाई। एक बात बताओ, यहां पर बारह परसेंट का हानि हुआ, तो देखो बारह कुर्सी बेचे तो लाभ हुआ, अब बाकी का चार गो कुर्सी बेचे तो हानि हुआ। तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि ओवरऑल लाभ कितना होगा, हम जानना चाहते हैं कि ओवरऑल लाभ कितना होगा। तो ओवरऑल लाभ लिखने के लिए क्या करोगे, लाभवा में से जो हानि हुआ उसको हटा लो, कितना होगा जी, बोलो बाबू, एक सौ बत्तीस होगा क्या? ओवरऑल लाभ कितना होगा, एक सौ बत्तीस प्रतिशत आपका होगा, ठीक है। और सवाल कहता है कि कुल लाभ सोलह सौ पचास रुपया है। क्या बाबू, कुल लाभ सोलह सौ पचास रुपया है और यहां पे कुल लाभ एक सौ बत्तीस प्रतिशत आप समझ में आ रहा है, कुल लाभ एक सौ बत्तीस प्रतिशत है। तो क्या दिक्कत है, कुल लाभ है सोलह सौ पचास रुपया, अब एक सौ बत्तीस से भाग दे देंगे तो एक परसेंट का मान निकलेगा ना जी, एक सौ बत्तीस से भाग देंगे तो एक परसेंट का मान निकलेगा। अब कहता है प्रत्येक कुर्सी का क्रयमूल्य बताओ, तो सौ से हम क्या करेंगे, गुणा कर देंगे, क्रयमूल्य हो जाएगा। अब जल्दी से फटाफट आप सारे विद्यार्थी काटो, यहाँ फटाफट काटो, अगर कुछ कटता है तो काटो यार, काटो। तो चार से ही देखो कट रहा है पच्चीस बार में, और चार से काटो तो चार तीय बारह, तैंतीस बार में, चलो तो तैंतीस से ही कट रहा है पचास बार में, और पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस पर एक जीरो, यानी बारह सौ पचास रुपया is the right answer. Option number कौन सा, बी हो जाएगा। अरे ये भाई जहर है, जहर जहर जहर, जो इसको पचा लेगा ना वो अमर हो जाएगा, जो इस जहर को पचा लेगा अमर हो जाएगा। देखो इस टाइप का सवाल को बहुत लेंदी प्रोसेस से लोग करता है, बुक में भी सॉल्यूशन देखिएगा तो हमें नहीं लगता है शायद ये सॉल्यूशन आपका दिया होगा इस तरह का, है ना। तो यहाँ पर मैं फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, सब लोग तनी ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। देखो बारह परसेंट लाभ पर बारह कुर्सी, तो टोटल प्रॉफिट हो गया बारह बारह चौवालीस एक सौ चौवालीस परसेंट, और बाकी तीन परसेंट हानि के हिसाब से चार कुर्सी, तो चार तिया बारह परसेंट हानि हो गया। तो हम जानना चाहते हैं कि ओवरऑल, ओवरऑल कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ? तो जो लाभ हुआ उसमें से हानि को हम घटा लेंगे, 132 परसेंट। क्या 132 परसेंट ओवरऑल प्रॉफिट हुआ है, और सवाल में कहता है कुल लाभ इतना हुआ है, मतलब ये 132 परसेंट के बराबर है, तो 132 से भाग दिए तो एक परसेंट का मान निकल गया। अब क्रयमूल्य बोलता है 100 से गुणा कर देंगे, सोल्व करो, 1250 रुपये कुर्सी का क्रयमूल्य हो जाएगा। आगे बढ़े, हम बिल्कुल जहर खाएंगे जन्नत मिलेगा, है ना। देखो यार ये जहर जो मैं यहाँ पर दे रहा हूं भाई, ये अमृत रूपी जहर है, है ना, अमर हो जाओगे, मैं बता रहा हूं। पूरा जिंदगी जो है भाई रोटी खिलाएगा ये जहर, इसलिए जहर को खा लो जो मैं दे रहा हूं। कहता है तीस नंबर सवाल की सोलह परसेंट के लाभ को शामिल करते हुए ऋषि ने जूतों के एक जोड़े को बिक्री इतना में की। तो भाई जूतों का क्रय मूल्य कितना, सुन लो, इतना परसेंट का लाभ जब लेगा तो विक्रय मूल्य होगा एक सौ सोलह परसेंट, और रुपया में भी क्रय मूल्य इतना दिया है। तो भाई मेरे देख लो, बीस सौ उनसठ रुपया भी क्रय मूल्य है जो एक सौ सोलह परसेंट के बराबर है। सोलह परसेंट लाभ तो विक्रय मूल्य एक सौ सोलह, तो एक सौ सोलह से यदि भाग कर देंगे तो एक परसेंट का मान निकल जाएगा, एक परसेंट का मान निकल जाएगा। क्रय मूल्य पूछता है तो सौ परसेंट सौ से गुणा कर देंगे, हो गया सीपी आपका, हुआ ना जी। एक सौ सोलह से भाग कर दिए तो एक परसेंट का मान, फिर सौ से गुणा कर दिए तो सौ परसेंट का मान, ठीक है। उनतीस को रिपीट अब क्या करें, दो बार तो बताएं नीलेश भाई, वीडियो को बैक करके आप देख लो, ठीक है, दो बार तीन बार उसको हम रिपीट किए। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, काटो चार से इसको काटो, यहां पर कितना होगा, चार से काटो उनतीस होगा क्या, उनतीस होगा, और चार से काटो इसको पच्चीस होगा, उनतीस से ही कटता है क्या, कटना चाहिए, उनतीस से काटो तो उनतीस से कटना चाहिए हमारे ख्याल से, और जल्दी जल्दी काटिए, अड़सठ तीन इकहत्तर बारह, बिल्कुल इकहत्तर, इकहत्तर गुना पच्चीस कर लोगे तो सत्रह सौ पचहत्तर उत्तर होगा। प्रेम भाई जीडी का फॉर्म अप्लाई कब से होगा? देखो यार गवर्नमेंट कब उसके बारे में कुछ एक्शन लेती है, कब आता है नोटिस। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल संख्या नेक्स्ट पे। इकतीस नंबर सवाल सब लोग देखिएगा। लो बाबू इकतीस नंबर सवाल देखो, एकदम जहर दे रहे हैं, जहर पिला रहे हैं, पी लो सब लोग। कहता है सामान का दो बटा तीन भाग छह परसेंट लाभ पर और शेष भाग तीन परसेंट हानि पर बेचा गया। लो भाई दो बटा तीन भाग छह परसेंट लाभ पर, शेष भाग तीन परसेंट हानि पर बेचा गया और कुल लाभ पांच सौ चालीस हो तो सामान की कुल कीमत क्या है? बहुत आसानी से खत्म कर सकते हो सवाल को।
सुन लो, सुन लो भाई, देख लो यहां पर देखो दो बटा तीन भाग छह परसेंट के लाभ पर, तो दो बटा तीन और गुणा में छह कर दो, ठीक है, छह करोगे ना जी, तो बोलो कितना हो जाएगा ये, चार परसेंट लाभ। अब दो बटा तीन भाग बेच दिया तो शेष कितना बचा जी, एक बटा तीन भाग, शेष बचा एक बटा तीन भाग, और उसको तीन परसेंट की हानि पर काटो, एक परसेंट हो गया। मतलब इसको जब बेचे दो बटा तीन भाग तो हमको चार परसेंट का लाभ हो रहा है, और एक तिहाई भाग बच गया उसको तीन परसेंट की हानि पर बेचा जा रहा है। तो भाई एक तिहाई गुणा तीन करो तो एक का हानि हो रहा है, यहाँ चार का लाभ हो रहा है, एक का हानि हो रहा है, तो भाई ओवरऑल कितना होगा, तो हानि है वो घट जाएगा, तो चार में से एक घटेगा तीन, यानी ओवरऑल तीन परसेंट का लाभ हो रहा है, ठीक है, ओवरऑल तीन परसेंट का लाभ हो रहा है भाई, तीन का लाभ हो रहा है, है ना, ओवरऑल तीन का लाभ हो रहा है ओवरऑल पूरा में आपका। अब देखो यहां पर सवाल क्या कहता है कि कुल ओवरऑल 540 रुपया का लाभ होता है, मतलब ये जो 540 है ना तीन परसेंट के बराबर है, तो तीन से भाग दिए तो एक परसेंट का मान निकल गया। अब सामान की कुल लागत बोलता है, क्रय मूल्य पूछता है, तो हंड्रेड से गुणा कर दिया, हंड्रेड परसेंट का मान हो जाएगा। अरे होगा कि नहीं होगा, काटो, तीन से काटो कितने बार भाई, अठारह बार में नहीं, एक सौ अस्सी बार में। तो एक सौ अस्सी को अगर हम सौ से गुणा करेंगे तो अठारह हजार रुपये इज द राइट, अठारह हजार रुपये इज द राइट आंसर, अठारह हजार रुपये इज द राइट आंसर। अब जानते हो कौन सा कंसेप्ट लगा दिए, अभी थोड़ी देर पहले बताए थे ना, वही कंसेप्ट है, कुर्सी वाला, कुर्सी वाला बारह बारह एक सौ चौवालीस से और चार तीय बारह घटा के एक सौ बत्तीस किए थे आपका, वही चीज है। दो बटा तीन भाग कुर्सी जो है छह परसेंट लाभ पर, तो भाई कितना लाभ हुआ ओवरऑल, गुना करो तो चार परसेंट का लाभ हुआ, और शेष एक तिहाई बचा तीन परसेंट हानि पर, तो ओवरऑल एक परसेंट का हानि हुआ। तो कुछ वस्तु पर चार परसेंट का लाभ हुआ, बाकी वस्तु पर एक परसेंट का हानि हुआ, तो भाई फाइनली लाभ कितना हुआ, तो चार में से एक घटा तीन का लाभ, और यही दिया है पांच सौ चालीस रुपया, तो तीन से भाग दिए तो एक परसेंट का मान, क्रय मूल्य पूछता है इसलिए सौ से गुणा कर दिया अठारह हजार। ये है भाई जहर वाली कंसेप्ट आपके एकदम। चलो आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या बत्तीस, आप सब लोग ध्यान दीजिएगा। अठारह हजार, देखो बत्तीस नंबर सवाल, बत्तीस सुनो बाबू क्या कहता है बत्तीस नंबर। शरद ने नौ सौ रुपए में दो गो बैग खरीदा है, दो बैग का जो टोटल कॉस्ट प्राइस है वो आपका नौ सौ रुपये है। कहता है उसने एक को पच्चीस परसेंट लाभ और दूसरे को पच्चीस परसेंट की हानि पर बेच दिया। यदि दोनों बैग का विक्रय मूल्य समान, लो भाई सेलिंग प्राइस समान है, सेलिंग प्राइस समान है, तो ऐसा करते हैं पहला बैग का क्रय मूल्य एक्स है, अब पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचा गया है तो विक्रय मूल्य कितना होगा, एक्स गुना एक सौ पच्चीस। दूसरा बैग का क्रय मूल्य वाई है और बेचा गया पच्चीस परसेंट हानि पर, तो विक्रय मूल्य कितना होगा, पचहत्तर परसेंट। अब बोलो बाबू, ठीक ना, सुन लीजिए, पहला वस्तु का क्रय मूल्य एक्स है और 25 परसेंट लाभ पर बेचा जा रहा है, तो 125 होगा विक्रय मूल्य। अब दूसरा वस्तु का क्रय मूल्य वाई है, 25 परसेंट हानि पर बेचा जा रहा है, सौ में से घटा के लिए पचहत्तर परसेंट होगा विक्रय मूल्य। अब पी पहला वस्तु का विक्रय मूल्य दूसरा वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर कर दिए। क्यों बराबर किए? क्योंकि सवाल में सेलिंग प्राइस इक्वल दे रखा है। ठीक है, अब सुन लो यहां पर, अब सुन लो यहां पर रेशियो से बताइए, रेशियो से ही तो बता रहे हैं। 25 से कटेगा पांच बार में और 25 से कटेगा तीन बार में, तो भाई बोल दो, बोल दो एक्स अनुपात वाई कितना हो जाएगा, तीन अनुपात पांच। अरे दिख रहा है एक्स का रेशियो उधर वाला, वाई का रेशियो इधर वाला, तो ये हो गया आपका पहला वस्तु और दूसरा वस्तु के क्रय मूल्य का अनुपात, क्रय मूल्य का अनुपात हो गया। आई रहा टोटल क्रय मूल्य कितना, 900। अब देखो दोनों बैग का कुल क्रय मूल्य 900, आई हो गया दोनों बैग के क्रय मूल्य का अनुपात। तो क्या करेंगे, 900 रुपया को इस अनुपात में बांट देंगे। क्या 900 रुपया को इस अनुपात में बांट देंगे, पता चल जाएगा पहला बैग का क्रय मूल्य कितना है, दूसरे बैग का क्रय मूल्य कितना है। ठीक है, वो एक्स वाई तो बेचारा बस बदनाम हो गया है कंपटीशन में, है ना। कोई यहां पर ऐसा नहीं कि एक्स वाई की वजह से कोई दिक्कत हुआ, कुछ दिक्कत नहीं है, आसानी से बांट लीजिए। तो आठ से भाग दीजिए इसमें, तो भाग लगेगा जानते हो कितने बार में, एक सौ साढ़े बारह बार में भाग लगेगा। मतलब एक अनुपात का मतलब एक सौ साढ़े बारह, तो तीन अनुपात का मतलब कितना हो जाएगा, तीन गुना एक सौ बारह दशमलव पांच। पांच अनुपात का मान कितना होगा, पांच गुना एक सौ बारह दशमलव पांच। चलो बाबू अब बोलिए, एक सौ बारह दशमलव पांच को हम तीन से गुणा करेंगे तो तीन सौ सैंतीस दशमलव पांच होगा। है कहीं पर देखो डी नंबर में तीन सौ सैंतीस दशमलव पांच, उसको गुणा करो पांच सौ बासठ दशमलव पांच। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते। मैंने क्या किया देखो, मैंने टोटल देखा कि दो बैग का क्रय मूल्य है, तो क्यों ना हम दोनों बैग के क्रय मूल्य का रेशियो बना लें, और जैसे ही रेशियो बन जाएगा इसको क्या करेंगे, उस रेशियो बांट देंगे, दोनों बैग का क्रय मूल्य निकल जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। एकदम बढ़े चलो भाई, बढ़े चलो तेजी से। तैंतीस नंबर सवाल सब लोग ध्यान दीजिएगा। तैंतीस नंबर क्या कहता है कि तेरह परसेंट हानि और पंद्रह परसेंट लाभ के बीच का अंतर तिरसठ है। लो भाई तेरह परसेंट हानि, देखो सीपी, सीपी क्या होता है अपने आप में सौ परसेंट सबको पता है। अब तेरह परसेंट हानि का मतलब क्या है, सौ से तेरह कम है, पीछे है। अब पंद्रह परसेंट लाभ का मतलब इस सौ से पंद्रह आगे है। समझ में आ रहा है? देखो इस सौ से तेरह कम है और इस सौ से पंद्रह ज्यादा है, तो इन दोनों के बीच जो गैपिंग होगा, अंतर होगा, वो अट्ठाईस परसेंट का होगा। तेरह अब प्लस पंद्रह अट्ठाईस का अंतर होगा।
और अट्ठाईस परसेंट का मान अंतर तिरसठ दिया है। तिरसठ कितना है बाबू? तो इन दोनों का अंतर तो इससे तेरह कम है और इससे पंद्रह ज़्यादा है तो अंतर हो गया अट्ठाईस का। अट्ठाईस परसेंट बराबर तिरसठ दिया है। भाई अट्ठाईस से भाग दे दो, एक परसेंट का मान निकल जाएगा। क्रयमूल्य पूछता है तो सौ से गुणा कर दो, सौ परसेंट का मान हो जाएगा। होगा ना जी? अब चलो तनी काट दो तो सात चौके अट्ठाईस और सात नवे तिरसठ आपका, और चार से भाग दो पच्चीस बार में, पच्चीस नवे दो सौ पच्चीस रुपया क्रयमूल्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए। बोलो जी, होगा कि नहीं होगा? होगा ना? चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। सारे विद्यार्थी यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखो बाबू, सवाल संख्या नेक्स्ट, सवाल संख्या नेक्स्ट, चौंतीस नंबर सवाल। एक कुर्सी के विक्रय मूल्य पर दस परसेंट और चौदह परसेंट की छूट देने के बाद सत्ताईस रुपया का अंतर है। तो भाई बताओ ना, इसमें अंतर कितने का है? चार परसेंट का अंतर है, है ना जी? इन दोनों छूट में कितने परसेंट का अंतर है? चार परसेंट का अंतर है। तो इसका मतलब जो सत्ताईस रुपया है ना, वो चार परसेंट के बराबर है। तो भाई ऐसा करो ना, सत्ताईस में चार से भाग दे दो, एक परसेंट का मान निकल गया, एक परसेंट का मान निकल गया, और मूल्य पूछता है तो सौ से गुणा कर दो, हो गया सौ परसेंट का मान। चलो चार से कटेगा कितने बार में, जल्दी बोलिए, पच्चीस बार में। आप पच्चीस गुना सत्ताईस कर दो, छह सौ पचहत्तर इधर राइट आंसर, छह सौ पचहत्तर इधर राइट आंसर, छह सौ पचहत्तर इधर राइट आंसर, छह सौ पचहत्तर इधर राइट आंसर। बोलो बाबू, इसको कहते हैं सटासट एकदम कह सकते हैं सॉल्यूशन करना आप, ठीक है, इसको कहते हैं सटासट सॉल्यूशन करना एकदम। पैंतीस नंबर सवाल पे बढ़ते हैं। एक मोबाइल जब छह परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो छह परसेंट हानि होता है, सॉरी, एक मोबाइल जब छह परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो छह परसेंट हानि पर बेचने की तुलना में इतना रुपया अधिक मिलता है। अब बोलो बाबू, ये छह परसेंट हानि और छह परसेंट लाभ और दोनों के बीच का अंतर है, इतना अधिक मिलने का मतलब क्या है? उन दोनों के बीच का फासला है, फासला है। अब बोलो भाई, ये जो 870 है वो कितना परसेंट के बराबर है? तो छह लाभ और छह हानि में फासला बारह का। अरे देखो, क्रयमूल्य जो होता है वो अपने आप में क्या परसेंट, अभी बताएं थोड़ी देर पहले, सौ परसेंट होता है। और छह परसेंट लाभ पर बेचने का मतलब क्या है कि छह इससे ज्यादा में बेचना, और छह परसेंट हानि में बेचने का मतलब छह इससे कम में बेचना। तो फासला कितने का हो जाएगा? लाभ हानि में बारह का फासला हो जाएगा, और वही बारह परसेंट बराबर इतना रुपया दिया है, तो बारह से भाग दे दो, एक परसेंट का मान निकल जाएगा। क्रयमूल्य पूछता है सौ से गुणा करो।
काटो बाबू, कट रहा है तो काटो। अरे दो से कट रहा है छह बार में और दो से कट रहा है कितने बार? पचास बार में। क्लियर? चार से भी उड़ा सकते हो आप, चलो हम चार से उड़ा देते हैं। चार से कितने बार में? और तीन बार में और चार से पच्चीस बार में, और तीन से कटेगा ये दो सौ नब्बे बार में। अब उनतीस गुणा पच्चीस कर देना है, आपका उत्तर हो जाएगा। अरे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बोलो जल्दी से। आंसर कितना होगा भाई? बहत्तर पचास होगा क्या? बिल्कुल बहत्तर पचास इधर राइट। आगे बढ़े, चलो बाबू आगे बढ़ते हैं। ये रहा सवाल संख्या छत्तीस आप सारे लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स आप सारे विद्यार्थियों के सामने, अठारह परसेंट हानि और सत्रह परसेंट लाभ। देखो फिर से वही बात आ गया, क्रय मूल्य अपने आप में कितना परसेंट होता है? सौ परसेंट होता है, पता है ना जी। आ इतना हानि का मतलब सौ से अठारह पीछे है, आ इतना लाभ मतलब सौ से सत्रह आगे है, तो अंतर कितने का होगा? तो जोड़ दो, पैंतीस का अंतर है। अब बराबर तिरसठ रुपया है, तो तिरसठ रुपया बाबू पैंतीस परसेंट के बराबर है, तो पैंतीस से भाग देंगे तो एक परसेंट का मान निकलेगा। क्रय मूल्य पूछता है तो सौ से गुणा कर देंगे, हो जाएगा क्रय मूल्य सौ परसेंट का मान। अब देखो काटो, सात से पांच बार में, सात से नौ बार में और पांच से बीस बार में, तो बीस ना में एक सौ अस्सी रुपया क्रय मूल्य ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। और यहां पर सवाल संख्या सैंतीस आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए। लो बाबू सैंतीस नंबर सवाल, आपको लग रहा है कि इस टाइप का सवाल group-d खूब पूछा है, देख लीजिए जरा गौर सब लोग। यहां पर कहता है कि एक वस्तु को तेरह परसेंट हानि और चौदह परसेंट लाभ पर बेचा जाता है, तो दोनों मूल्य के बीच अंतर एक सौ बासठ रुपए प्राप्त होता है, तो क्रय मूल्य कितना है? देखो फिर से मैं इस चीज को बोल रहा हूं कि क्रय मूल्य किसी भी वस्तु का अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, और तेरह परसेंट हानि पर बेचने का मतलब क्या है कि इससे तेरह कम में बेचना, और चौदह परसेंट लाभ पर बेचने का मतलब क्या है कि इससे चौदह ज्यादा में बेचना। मतलब चौदह परसेंट लाभ तो विक्रय मूल्य इससे चौदह आगे है, और तेरह परसेंट हानि का मतलब विक्रय मूल्य इससे तेरह पीछे है। तो भाई इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा वो कितना होगा? तो चौदह और तेरह जोड़ दो, सत्ताईस का डिफरेंस होगा। नहीं होगा जी, ये चौदह आगे है, इधर तेरह इधर है, तो फासला कितना जाएगा? तेरह और चौदह सत्ताईस का हो जाएगा, दोनों में अंतर सत्ताईस का हो जाएगा। और रुपया में कहता है कि एक सौ बासठ रुपया का अंतर है, तो सत्ताईस परसेंट बराबर एक सौ बासठ, तो सत्ताईस से भाग देंगे तो एक परसेंट का मान निकल जाएगा। और क्रय मूल्य पूछता है सौ परसेंट का मान कितना होगा, तो सौ से हम गुणा कर देंगे, सौ से हम गुणा कर देंगे। चलो बाबू अब यहां पर सब लोग काटो, सब लोग देखो सत्ताईस से कट रहा है छह बार में, तो छह सौ रुपए इज द क्रय मूल्य, सीपी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
बोलिए आगे बढ़े, चलिए एकदम बढ़ते रहना है बाबू, बढ़ते रहना है एकदम, रुकना नहीं है, थमना नहीं है। सैंतीस नंबर नहीं, अड़तीस नंबर सवाल पे आ जाओ, अड़तीस नंबर सवाल पे आ जाओ। क्या कहते हैं, एक वस्तु को बारह परसेंट हानि पर बेची गई, यदि इसे उनचास रुपये अधिक मूल्य पर बेचा जाता तो दो परसेंट का लाभ होता। लो बाबू, बारह परसेंट हानि पर बेची गई मतलब सौ से बारह कम है, और दो परसेंट लाभ प्राप्त होता मतलब सौ से दो ज्यादा है, है ना। तो सौ से बारह कम है और सौ से दो ज्यादा है, तो इन दोनों के बीच का जो गैपिंग होगा वो चौदह परसेंट का होगा। ऐसे भी आप याद रख सकते हो कि एक अगर हानि रहे और दूसरा लाभ रहे तो जोड़ देते हैं, तो दोनों के बीच का गैपिंग हो गया चौदह परसेंट। यहाँ कह रहा उनचास रुपया अधिक में बेचा जाता है, मतलब रुपया में गैपिंग उनचास, अब परसेंटेज में गैपिंग कितना चौदह, तो चौदह प्रतिशत बराबर उनचास है, तो चौदह से भाग दे दो, एक परसेंट का मान निकल जाएगा। क्रयमूल्य पूछता है सौ से गुणा कर दो प्यारे, ठीक है, क्रयमूल्य निकल जाएगा। अब देखो सात से कटेगा दो बार में, सात से सात बार में, दो से पचास बार में, तो पचास से कितना तीन सौ पचास is the right answer, तीन सौ पचास is the right answer, option number D हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़े, आगे बढ़े, एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए जो विद्यार्थी अभी तक नहीं किए हैं, अटेंडेंस अपना बना लीजिए, सेशन को एक बार जल्दी से लाइक कर दीजिए, और नए विद्यार्थी जो भी हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों? क्योंकि हर दिन साढ़े आठ बजे रात में आपका यूथ मैथ सॉल्यूशन, ग्यारह बजे आपका भाई यूथ मैथ सॉल्यूशन, यहां देखो ट्रिगो चल रहा है, ट्रिगो पढ़ा रहा है ग्यारह बजे, रात में क्या स्टार्ट किया आज, प्रॉफिट एंड लॉस स्टार्ट किया है, और सुबह में आठ बजे आपका रीजनिंग। तो यूथ पब्लिकेशन बुक का सॉल्यूशन तीन टाइम अपने चैनल पे चल रहा है, तो आप सब लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो लोग अभी तक नहीं किए हैं। आगे बढ़ते हैं उनचालीस नंबर सवाल पे। देखो बाबू उनचालीस नंबर सवाल क्या कहता है, सुन लो जरा। कहता है किसी वस्तु को बेचने पर तैंतीस परसेंट हानि और सात परसेंट लाभ का अंतर। लो भाई, हानि और लाभ का अंतर, अंतर लिखने के लिए दोनों को जरूरत है चालीस परसेंट बराबर इतना रुपया है। तो भाई देखो दो सौ बीस क्या है तो चालीस परसेंट के बराबर है, चालीस से भाग दिए तो एक परसेंट का मान निकल गया, लागत मूल्य बोलता है सौ से गुणा कर, बोलो आंसर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो भाई देखो यहाँ जीरो से जीरो कट गया, चार से पच्चीस बार में, अब पच्चीस गुना बाईस कर दो, कितना होगा पांच सौ पचास, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कृपया ध्यान दे, जिसे भूख लगी है वह अपने <laughs> भूख हड़ताल पर लग जाए नहीं। <laughs> चलो भाई आगे बढ़ते हैं। भाई यहां पर हम कंटिन्यू जो है मेहनत कर रहे हैं, लगातार बोल रहे हैं, ठीक है, पढ़ा रहे हैं, माथा लगा रहे हैं, खड़े हैं, स्टैंडिंग मोड में आपका है। तो भाई भूख आपको कैसे लग रहा है, मेहनत हम कर रहे हैं, भूख आपको लग रहा है, है ना। चलो अच्छी बात है। अरे बड़ी बात तो यह है कि आप जैसे घर पे हो, आप कुछ खाते खाते भी, हल्का फुल्का खाते खाते भी आप पढ़ाई कर सकते हो बाबू, ठीक है। सुनिएगा, आ जाइए सवाल संख्या चालीस पे सब लोग आप।
कहता है स्फूर्ति ने सत्रह परसेंट के लाभ पर जूतों के जोड़ों को इतने में बेच दिया, ठीक है, सत्रह परसेंट के लाभ पर बेचता है, इसका मतलब विक्रय मूल्य एक सौ सत्रह परसेंट होगा। क्या विक्रय मूल्य एक सौ सत्रह परसेंट होगा? इतना रुपया में बेचा है, बाईस सौ तेईस रुपया में बेचा है, तो विक्रय मूल्य है एक सौ सत्रह परसेंट के बराबर है, तो एक सौ सत्रह से भाग कर देंगे, तो एक सौ सत्रह से भाग कर देंगे तो एक परसेंट का मान निकल जाएगा, एक परसेंट का मान निकल जाएगा। क्रय मूल्य पूछता है सौ से गुणा कर देंगे भाई, सटासट कैलकुलेशन ऐसे कर दो। अब देखो एक सौ सत्रह से जहां तक हमारा ख्याल है कि ये कटेगा आपका, ठीक है, एक सौ सत्रह से नहीं देखो तो भाई उन्नीस बार में कट रहा है क्या, तो उन्नीस बार में कटेगा तो उन्नीस सौ भी राइट आंसर, मार दो सटा के डी को, मार दो सटा के डी को आपका। चलो बाबू आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या इकतालीस पे आप सारे विद्यार्थी यहां पर ध्यान दीजिए। सवाल संख्या इकतालीस क्या कहता है तनी देख लो यहाँ पर, इकतालीस नंबर सवाल कहता है एक व्यक्ति चार सौ अस्सी रुपया में दो घड़ी खरीदता है, दो घड़ी का कॉस्ट प्राइस कितना है चार सौ अस्सी है, वह एक घड़ी को पंद्रह परसेंट हानि पर और दूसरी को उन्नीस परसेंट लाभ पर बेच देता है। तत्पश्चात उसे ज्ञात होता है कि उसने दोनों घड़ी एक समान मूल्य पर बेची हो। लो एक समान मूल्य पर बेची हो मतलब विक्रय मूल्य बराबर है। अभी थोड़ी देर पहले हम इस टाइप का सवाल बताए हैं, अब प्रत्येक घड़ी का क्रय मूल्य कितना होगा याद है? चलो मैं फिर से चीज को बता दे रहा हूं, सुन लीजिए। यहां पर दो गो घड़ी का टोटल क्रय मूल्य चार सौ अस्सी है, तो पहला घड़ी के क्रय मूल्य को एक्स कह दिए, जिसको बेचा गया पंद्रह परसेंट हानि पर, तो विक्रय मूल्य कितना होगा बाबू पचासी परसेंट होगा ना जी। और दूसरा घड़ी के क्रय मूल्य को वाई मान लिए और जिसको बेचा गया उन्नीस परसेंट लाभ पर, तो विक्रय मूल्य कितना होगा एक सौ उन्नीस आपका होगा। अब देखो यहां पर विक्रय मूल्य क्या है मेरे भाई, बराबर है दोनों घड़ी का, तो मैंने बराबर कर दिया। समझ में आ रहा है? पहला घड़ी के क्रय मूल्य को एक्स कह दिए, दूसरे घड़ी को क्रय मूल्य को वाई कह दिया, ठीक है। अब पंद्रह परसेंट हानि पर बेचा गया है तो पचासी से गुना, दूसरा को उन्नीस परसेंट लाभ पर बेचा गया है तो एक सौ उन्नीस से गुना आपका, ठीक है। अब विक्रय मूल्य बराबर है इसलिए कर दिए बराबर। अब तनी काटो सटासट, तो सत्रह पचे पचासी और सत्रह सते एक सौ उन्नीस, तो भाई एक्स और वाई का रेशियो क्या बन जाएगा, तो एक्स का रेशियो उधर वाला सात और वाई का रेशियो इधर वाला पांच। तो देखो एक्स और वाई क्या माने थे, दोनों घड़ी का क्रय मूल्य माने थे, मतलब क्रय मूल्य का रेशियो बन गया, क्रय मूल्य का रेशियो बन गया। आई रहा टोटल क्रय मूल्य दोनों घड़ी का, आई रहा घड़ी का क्रय मूल्य। अब कह रहा है बताओ दोनों का क्रय मूल्य कितना होगा, तो क्या करेंगे चार सौ अस्सी को इस रेशियो में बांट देंगे। टोटल क्रय मूल्य है और ये क्रय मूल्य का रेशियो है, झट से बन गया। देखो अब बांट दो तो सात पांच बारह अनुपात बराबर इतना, तो बारह से भाग दो तो एक अनुपात का मान चालीस, अरे एक अनुपात का मान चालीस, तो बोलो सात अनुपात का मतलब कितना, तो चालीस गुना सात, चालीस गुना सात दो सौ अस्सी, और चालीस गुना पांच कितना दो सौ, तो दो सौ अस्सी रुपया और दो सौ रुपया आपका क्रय मूल्य हो जाएगा। कहां पर है, ए नंबर ऑप्शन में। अरे होगा कि नहीं होगा जल्दी से बोलो।
चलो सोलू करें आंसर, ये चीज आपका याद ही है। लगता है दो चार लोगों को ब्लॉक करना पड़ेगा, है ना? हैं, वार्निंग है यार, वार्निंग है, वार्निंग है, अभी मत करिए, छोड़ दीजिएगा, ब्लॉक कर देंगे फिर चैनल पर कभी कमेंट नहीं कर पाओगे, मैं बता रहा हूं। हाँ वार्निंग है। चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू, सवाल संख्या बयालीस देखिए। एक वस्तु 20 परसेंट की हानि पर इतना में बेची गई तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें, क्रय मूल्य ज्ञात करें। सुनो भाई, इतना में बेची गई 20 परसेंट हानि पर, अब बताओ कि 20 परसेंट जब हानि पर बेचा गया तब भी क्रय मूल्य कितना होगा? 80 ना जी, अरे 100 से घटा के लिखते हैं 80। अब पंद्रह हजार में बेचा गया, पंद्रह हजार में बेचा गया, मतलब ये अस्सी परसेंट के बराबर है। बीस परसेंट हानि पर बेचने का मतलब अस्सी में बेचना, अस्सी परसेंट के बराबर है, तो भाई अस्सी से भाग दे दो, अस्सी से भाग दे दो, एक परसेंट का मान निकल जाएगा। अब क्रय मूल्य पूछ रहा है भाई, तो हंड्रेड से यहां पर हम गुणा। क्लियर है मेरे प्यारे? अब जल्दी से सोल्व कर दो तो देखो बीस से कटेगा चार बार में, बीस से कटेगा पांच बार में, ठीक है। अब पंद्रह पचे पचहत्तर हजार में चार से भाग दे दो, पचहत्तर हजार में चार से भाग दे दो मेरे भाई, तो बोलो आंसर होगा कि नहीं होगा? क्या होगा? अठारह हजार सात सौ पचास हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन। आगे बढ़े, चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बाबू। चलो ये रहा सवाल संख्या नेक्स्ट, ये सब पड़ोसी वाला भी आ जाता है, नहीं। आगे बढ़ते हैं 43 नंबर क्वेश्चन, आगे बढ़े। देखिए कहता है एक दुकानदार 12 परसेंट की छूट देकर भी, सुनिए बाबू, 12 परसेंट की छूट देकर भी 33 परसेंट का लाभ कमाता है। समझ में आ रहा है? 12 परसेंट का डिस्काउंट देकर भी 33 परसेंट का लाभ कमाता है। अब कहता है कि एक कुर्सी जिसका अंकित मूल्य सैंतालीस सौ चालीस रुपया है, उसका दुकानदार के लिए क्रय मूल्य क्या होगा, आपसे पूछता है। बहुत आसानी से सवाल को आप कर सकते हैं, सवाल को बहुत आसानी से कर सकते हैं। तनी सुनिएगा सब लोग, सुनिएगा। देखो यहां पर अंकित मूल्य है कितना बाबू, फोर सेवन फोर जीरो है, ठीक है। अब अंकित मूल्य पर बारह परसेंट की छूट देता है। वैसे जान लीजिए कि डिस्काउंट जो है मेरे भाई वो किस पे होता है, तो अंकित मूल्य पर ही होता है आपका, ठीक है। तो चलो बारह परसेंट का डिस्काउंट देता है, इसका मतलब विक्रय मूल्य कितना होगा मेरे भाई, अट्ठासी परसेंट होगा। अगर अंकित मूल्य पर बारह परसेंट का छूट दे रहा है, इसका मतलब अट्ठासी परसेंट में बेच रहा है। क्या अट्ठासी परसेंट में बेच रहा है।
अब इसके बाद जानते हो क्या हो रहा है, तैंतीस परसेंट का लाभ हो रहा है बेचने से। तो भाई तैंतीस परसेंट लाभ, लाभ किस पे लगेगा, सीपी पे लगेगा, सीपी पे लगेगा। तो अगर तैंतीस परसेंट का लाभ हो रहा है, इसका मतलब विक्रय मूल्य एक सौ तैंतीस परसेंट आपका होगा। देख लो विक्रय मूल्य भी है, अरे सीपी में एक सौ तैंतीस से गुना कर दिए तो विक्रय मूल्य भी बन गया, और अंकित मूल्य पर छूट दे दिए तो विक्रय मूल्य भी बन गया। अब विक्रय मूल्य के सेंस से दोनों को हम कर दिए, बराबर कर दिए, ठीक है। अब फटाफट क्या करना है, काटना है, फटाफट यहां पर काटना है आपका। कटेगा कि नहीं कटेगा जी, बोलो जल्दी से, कटना तो चाहिए हमारे ख्याल से। कटेगा कि नहीं कटेगा? ग्यारह से कट रहा है, फिर से एक बार देख लो, सात से कट रहा है, ई कट रहा है सात से, सात छह बयालीस, अब पांच पे चौवन, नहीं कट रहा है ना। एक दुकानदार बारह परसेंट की छूट देकर भी तैंतीस परसेंट का लाभ कमाता है। एक कुर्सी जिसका अंकित मूल्य इतना था, उसका दुकानदार के लिए क्रय मूल्य क्या होगा? ठीक तो है, है ना, है ना। चलो तो यहां पर हम कुछ काटते हैं, तीन तीन छह एक सात, तीन एक चार, आठ से नहीं कट रहा है, ग्यारह से नहीं कट रहा है भाई, इससे मामला कहीं ना कहीं इसका होगा आपका, इससे कहीं ना कहीं इसका मामला आपका होगा। तो एक सौ तैंतीस से तो नहीं इसको काटिए, चलो एक सौ तैंतीस से काटो भाई, तो तीन सौ तीन बार में कटेगा जी, नहीं दो बार में कटेगा। एक सौ तैंतीस से दो बार में काटो तो कितना हो गया, दो सौ छियासठ हो गया, दो सौ छियासठ हो गया। तीन बार में कट रहा है, तीन बार में, तो तीन बार में काटो बाबू, तो तीन बार में देखो चार सौ चौहत्तर, और तीन बार में भाग लगाए तो कितना होगा तीन सौ निन्यानवे, तनी घटाओ तो चौदह में से नौ घटेगा तो पांच, और फिर यहाँ पर सोलह में से नौ घटेगा तो कितना सात, और बस पचहत्तर बचा आपका। अब पचहत्तर पर जीरो सात सौ पचास, एक सौ तैंतीस बार में कटता है, नहीं कट रहा है, नहीं कट रहा है, नहीं कट रहा है ना। आप देखिएगा शायद लगभग में कट रहा है क्या, आप लगभग में कट रहा है क्या, क्योंकि पूरा पूरा कट नहीं रहा और ऑप्शन जो है आपका यहाँ पर पूरा पूरा दिया हुआ है आपका, क्या पूरा पूरा यहाँ पर दिया हुआ है आपका। पूरा को सॉल्व करने पर इकतीस सौ छत्तीस पॉइंट समथिंग आ रहा है। देखो बाबू यहाँ पर पूरा पूरा कटने वाला है नहीं आपका, है ना। देखो यहाँ पर पूरा पूरा कटने वाला है नहीं, तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना होगा, पूरा का पूरा टोटली आपको भाग देना होगा, टोटली यहाँ पर भाग देना होगा। तो भाग देने पर जानते हो क्या आ रहा है, इकतीस सौ छत्तीस इकतीस सौ छत्तीस point dot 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 आपका आ रहा है। देखिए कभी कभी जो है ना कैलकुलेटिव आपको चीजें मिल सकता है। देखिए लोग बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इकतीस सौ छत्तीस पॉइंट दो चार हो रहा है, किसी से नहीं कट रहा ना इससे ई कट रहा है ना इससे कोई नहीं कट रहा है। तो यहां पर गुणा करके और एक सौ तैंतीस से भाग करना होगा और पॉइंट में यहां पर आ रहा है आपका, ठीक है, एक सौ इकतीस सौ छत्तीस पॉइंट समथिंग आ रहा है, तो लगभग में आंसर कौन होगा यहाँ पर, ए आपका लगभग में। कभी कभी एक आध दो सवाल कभी कभी आपका मिल जाता है कैलकुलेटिव आपका। चलो बाबू आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या नेक्स्ट पे चौवालीस नंबर सवाल सारे विद्यार्थी देखिए क्या कहता है। चौवालीस नंबर सुन लो, कहता है एक दुकानदार ने नई वस्तु की कीमत इतना रुपया अंकित की और दस परसेंट छूट देने के बाद भी उसे क्रय मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ होता है, तो क्रय मूल्य कितना। अभी देखो इसमें आपका तैंतालीस वाला कंसेप्ट ही लगाना है। चलो मैं बता दे रहा हूं, सुन लो भाई सब लोग सुन लो। देखो बारह सौ अस्सी रुपया अंकित मूल्य है और दस परसेंट जब छूट दिया जाता है मतलब बेचा जाता है नब्बे परसेंट पर, ये हो गया विक्रय मूल्य। अब फिर बीस परसेंट का लाभ होता है तो क्रय मूल्य पे ना लाभ होगा जी। अब बीस परसेंट लाभ हो रहा था विक्रय मूल्य कितना होगा, एक सौ बीस परसेंट, किसका, सीपी का। तो विक्रय मूल्य भी है, विक्रय मूल्य भी है, विक्रय मूल्य के सेंस से बराबर कर दिए, क्रय मूल्य पर लाभ लगा दिए तो विक्रय मूल्य बन गया, और अंकित मूल्य पर छूट दे दी तो विक्रय मूल्य बन गया। अब दोनों विक्रय मूल्य के सेंस से बराबर हो गया। फटाफट काटो, देखो तीस से कटेगा तीन बार में, तीस से कटेगा चार बार में, और चार से इसको काट दो तो चार तीन बारह, तीन सौ बीस। तो सीपी का मान कितना हो जाएगा, बत्तीस तीन छियानवे पर एक जीरो, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, देखिए यही सवाल पीछे वाला भी था, ये कट गया, बड़ा आसानी से उत्तर हो गया, वो नहीं कट रहा था, पॉइंट में आ रहा था। आगे बढ़े, चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। और ये रहा वो पैंतालीस नंबर सवाल, सब लोग ध्यान दो, ये रहा तुम्हारा पैंतालीस नंबर सवाल। पैंतालीस नंबर सवाल क्या कहता है, एक दुकानदार ने एक वस्तु का अंकित मूल्य एक सौ साठ रुपए रख दिया और दस परसेंट छूट देने के बाद भी क्रय मूल्य पर बीस परसेंट लाभ मिलता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना है। ये तुम्हारा रहेगा होमवर्क। क्यों भाई, क्यों रहेगा, क्योंकि तैंतालीस और चौवालीस जैसा ही है। अभी जो हम पीछे का दो सवाल बताए हैं उसी के जैसा है, और आप सारे विद्यार्थी को कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर बताना है। ठीक है, मेरी बात को समझ पा रहे हैं? चलो भाई बहुत अच्छी बात है वीरेंद्र कुमार जी। आगे बढ़ते हैं, आगे नहीं बढ़ते, आज के सेशन को यहीं पर रखते हैं, पैंतालीस सवाल पर एंड करते हैं। ठीक है, और आप सब लोग जो है 45 सवाल पर आज हम रोकेंगे और 46 नंबर से हम कल देखेंगे और सारे विद्यार्थी लाइव रहिए। ऐसा नहीं कि आपने प्रॉफिट एंड लॉस का पहला क्लास कर लिया 45 सवाल तो आपका प्रॉफिट एंड लॉस पे प्रैक्टिस हो गया, नहीं, जितने सवाल बुक में है सारे के सारे सवाल आपको जो है बनाना है, सारे के सारे सवाल आपको लाइव रह करके पढ़ना है। तो सारे विद्यार्थी रेगुलर रहिए, क्योंकि जब तक आपके अंदर जो है रेगुलरिटी चीजें नहीं आएगा तब तक जो है आप बहुत बेहतरीन नहीं कर सकते हो। तो सारे विद्यार्थी रेगुलर रहिए और यहां से आगे हम कल देखेंगे, ठीक है। और ntpc सेवेंथ फेज के लिए हम कुछ ला रहे हैं। पीछे के छह फेज का जो एग्जाम हुआ ntpc का, उसके सारे मैथमेटिक्स का निचोड़ जो है हम ला रहे हैं टॉनिक बैच के अंतर्गत, ठीक है। अभी जो है रात में आपका कोई टाइम में एक वीडियो चला जाएगा आपका यूट्यूब पर, उसमें पूरा उसका डिटेल आपका रहेगा, ठीक है। आप सारे विद्यार्थी पूरे जोर तोड़ के साथ आप उसमें जुड़िएगा और बहुत सारे विद्यार्थी को उसमें रियल में बहुत फायदा आपका होगा, ठीक है। तो बाकी आज के क्लास को यहीं पर रखते हैं, मिलेंगे जस्ट हम लोग कल सुबह में ही ग्यारह बजे ट्रिगोनोमेट्री में, आठ बजे रीजनिंग में, रात के कितने बजे, साढ़े आठ बजे भाई आपका प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। धन्यवाद, बाय, गुड नाइट, शुभरात्रि, लव यू सारे को।